मेरे प्यारी दोस्तों मेरे प्यारे साथियों लेक्चर जो मैं आपके सामने प्रेजेंट करने जा रहा हूँ उसे इन वन गो नहीं देखना है बलकि ब्रेक करकर के समझ समझ करके अपने रेइस्टर में लोट डाउन करते हुए आगे बढ़ना है प्राव्म यदि मैं सॉल्व करवा रहा हूँ तो यह नहीं कि प्राव्म आप देख लेंगे कहां सर ने ऐसे करा गया नहीं आप उस प्राव्म को आगे सॉलुशन देखने के पहले पहले खुद आप अपना माइंड अप्लाई कीजिए कि उसे कैसे क्रैक करेंगे उसका एप्रोज क्या होगा तो आगे बढ़ते हैं अब देखते हैं लेक्चर आगे मेरे प्यारे दोस्तों मेरे प्यारे साथियों हम लोग यहां पर बात करने जा रहा हैं अब काफी काफी इंपॉर्टन चैप्टर वेप्स के ओपर राइट और मैं अभी जो वेप्स को प्रजेंट करने जा रहा हूं वेप्स को इस तरह से प्रजेंट करना जा रहा हूं कि कि इसमें मैं एक पुरा माइंड मैप आपको दे रहा हूं जिससे कि आप काफी जल्दी इस चैप्टर के उपर एक वर्क आउट कर सकते हैं लेकिन उसके पहले मैं यह बताना चाहता हूं कि यह सारी बात उनके लिए काफी ज्यादा बेनिफेशियल है जो आल्रेडी इस चैप कारी नहीं है अब फिर भी वो चाहते हैं कि विप्स इसके थूरू पढ़ना या इसके थूरू समझना तो मैं उनके लिए कहूंगा कि उसके लिए भी लेक्टर में बनाऊंगा लेकिन अभी नहीं बना रहा हूं कुछ दिनों में वो लेक्टर अपलोड करा जाएगा कुछ विक्स में अपलोड किया जाएगा जिसमें कि पूरे डिटेल में जैसे और चैप्टर को मैं डिसकुस करा हूँ उसी तरह से इस चैप्टर का भी पूरा बहतरीर वे में conceptual तरीके से fundamental से लेकर highest level तक की discussion करी जाएगी लेकिन अभी जो मैं पर्जेंट करने जा रहा हूं वो उ उनके लिए काफी काफी beneficial है तो इस टार्ट करते हैं कि वेप्स रिलेटेड जो mind map है उस से रिलेटेड एक concepts को discuss करेंगे concepts के discussion के बाद इसके application के उपरी work out करेंगे राइट लेकिन एक बात और में बताना चाहता हूँ यदि आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल इस video lectures के बारे में हमारे चैनल के बारे में जितना ज़्यादा हो सके उनको बताईए ताकि उनको भी हमारे काम से benefit हो सके राइट अब सबसे पहली बात आते हैं कि वेप्स क्या है तो इनर्जी जो कि आप बात करते हो इनर्जी प्रपगेट कर रही है अब वही इनर्जी इन स्ट्रिंग के बारे बात करें स्ट्रिंग क्या होता है आप देखें बहुत छोटा से एकमपल में आपको देता हो घर में चादर होता है बेडशीट होती है उसको आप ज़ाडते है ऐसे करते हैं जारते है उसके धूल हटाते है दस्ट उसके पर पड़ी रहती है उसके वो दॉसलेट होने से क्या होता है वो dust particles चादर के surface को छोड़ देता है और फिर वो air में आ जाता है और लिखिन मैंने आपको वेब के बारे में तो बता दिया कि वही कि वेब सीजदा इन नथिंग इन फ्लो अफ इनर्जी एंड मोमेंटम इन फॉर्म अफ दिस्टर्मिंस और वो किस speed से जा रही होती है as the rate of velocity applied 3 into 108 meter per second से जा रही होती है यह point है यहाँ पर तो यहाँ पी यही बात करने जा रहा हूं है कि waves होती क्या मैंने अभी तक fundamental आप से बात कर लिया कि waves अगर होता क्या है अब देखें यहाँ पर certain physical quantity है जो energy जाती है in the form of disturbance तो इसमें disturbance किस चीज को होती है certain physical quantity क्यों होती है अब certain physical quantity कौन-कौन से जो disturb होते है तो electromagnetic wave बहुतीं क्लियर है कि disturbance होती है जो certain physical quantity oscillate करती है वो simple सी बात है electric field magnetic field है जो एक जगह से दूस्छीच जगह basically oscillate गरे पर्रपगेट कर रही है दूसरा sound wave के बात करते हैं तो sound wave में हम लोग करते हैं कि जो air molecules हैं, जो air particles हैं, वो basically sound waves in air की बात करें, तो जो particles से अपने mean position से disturb हो जाते हैं, displacement हो जाते हैं, system होने को होगा, disturb हो कर के sign harmonically oscillate कर रहे होते हैं, sign harmonically हम ले लेते हैं, और basically अपने mean position के about måste isolate कर जाते हैं, disturb हो जाते हैं, और वही belli disturbance वो adjacent particles को क्या करते हैं दे देते हैं और इस तरीके से disturbance जो है आगे जो है basically waves जो in the form of disturbance क्या होती है आगे प्रपगेट होती है तो इसमें क्या होता है कि एक pressure fluctuation भी होती है क्योंकि जब sound waves air में प्रपगेट करेगा तो क्या होगा कि air particles जो है इस तरह से होते हैं ऐसे से करते हैं ऐ air particles तो जहां पर air particles ज्यादा इकटी हो गई वहां पर pressure बढ़ जाती है और जहां air compression हो गई फिर जब air particles ऐसे जाएंगे उस जगह से तो वहां पर air fraction हो जाता है pressure कम हो जाती है तो in the form of pressure waves sound waves जब प्रपगेट करती है air में तो इसलिए हम इसको कहते हैं pressure wave का भी term देते हैं तो यह पर pressure fluctuation हो जाती है तो एक तरह से देखा जाए तो कौन को से physical quantity है जो कि basically यहां पे जिसके term में हम लोग कहते हैं कि waves flow करती है एक जगह से दूसरी जगह उसक इलेक्टिक फिल मैंगनेटिक फिल तो sound wave के कैसे हम लोग pressure wave की बात करते है pressure fluctuation का बात करते है physical quantity जो प्रेसर होती है राइट और या फिर displacement के बारे में बात करते हैं displacement wave के बारे में बात करते है waves on the string जो होती है वहां पर simple सी बात है displacement of the particle तो यह चार physical quantities है जो कि basically जिसके term में हम लोग यहां पर waves की बात करते हैं यह point है यहां पर अब जो हम बात करते हैं वही कि जब waves एक जगह से दूसरी जगह जा रही होती है तो हम लोग terminology यूज करते है traveling wave अब wave को हम लोग यहां पर हमने बात कर दिना कि wave में क्या होता है जैसे मैं यहां पर बात करूँ कि जो आपका particle की displacement होती है तो particle की displacement obvious बाते certain mathematical rule को follow करेगी और हम लोग यह देखते हैं कि जो particles sign harmonically oscillate कर रहा होता है और यहां पर हम लोग बात करने जा रहे है traveling wave के ओपर traveling wave यह पिर हम लोग करते है इसको progressive wave और यह जो mathematical law को follow करता है जिस function को follow करता है वो आपका होता है जो particles हम लोग displacement wave की बात करें या फिर हम लोग electric field and magnetic field के जो है oscillation की बात करें जो mathematics को follow करता है वो f of x plus minus bt होता है समझे बात को सबसे पहली बात मैंने लिखी है y equal to f x plus minus bt y यहाँ पर y exist नहीं समझना y यहाँ पर एक certain physical quantity है y can be the basically displacement of the particle y can be the basically electric field जो अभी EM wave की बात करें can be magnetic field can be pressure wave pressure variation delta p की बात कर सकता है यहाँ पर तो y एक certain physical quantity है जो कि at any position x and at any time t x कमाता हो गया along the x axis यदि wave प्रपगेट कर रही है तो यदि y axis में प्रपगेट कर रही है तो x यह यूज होता और z axis में प्रपगेट कर रही है तो x के जिगा z हो जाता मेरी बात समझ रहे है तो यह point है यहाँ पर y equal to f of x plus minus bt यह एक तरहसे progressive wave यह जो देख रहे हैं नहीं तो यह progressive wave को represent करता यह traveling wave को represent करता है f of x plus minus bt का जो भी form होगा जो भी ऐसा function होगा जो कि x plus minus bt के form में हो तो वो definitely a definitely जो progresses wave को यह traveling wave को represent कर सकता है यह point है यहाँ पर X that means this X is along wave propagate कर रही है V कालाता है यहाँ पर wave velocity तो Y जो है बिसकली उस physical quantity के बारे बात करता है जो की जो की बिसकली associated उस waves से जैसे displacement wave से displacement electromagnetic wave से electric field और magnetic field pressure wave का मतलब pressure variation right at any position X at and at any time T V is called the wave velocity X के साथ यहीं coefficient 1 हो और T के साथ जो भी coefficient होगा वो एक तरसे रिप्रेजेंट करता है wave velocity wave velocity भी करते हैं और हम लोग इसको phase velocity भी करते हैं मतलब wave कितने velocity से चल रहा है जैसे EM wave में बात करेंगे तो यह 3 into 10 to 8 meter per second होगा कोई और wave होगी जैसे sound wave इन एर की बात करें नॉर्मल टेंपरिचर पर जो आपका रूम टेंपरिचर कहा जा तो वो एरॉंड 320-330 meter per second के आस-पास हो सकती है यह point है यहाँ पे अब plus minus का मतलब क्या है यदि F of X minus VT होगा तो हम लों कहींगे wave is traveling along the positive X axis यदि F of X plus VT होगा तो wave is traveling along the negative X axis यह बहुत important बात मैंने आपके साथ करी है तो यह बात धियान में रखना है next point हाँ यहाँ पर क्या है यह function जो होना चाहिए well defined function होना चाहिए जैसे मैं कहूंगा 10 of X plus VT या 10 of X minus VT 10 theta 10 of X minus VT या 10 of X plus VT क्या represent करेगा traveling wave को तो हम लोग कहेंगे यह represent नहीं करेगा traveling wave बिल्कुल नहीं represent करेगा यह इसलिए represent नहीं करेगा क्योंकि यदि X plus VT या X minus VT किसी particular X अब किसी particular time के लिए यदि pi by 2 हो जाता है तो 10 pi by 2 will not be defined क्योंकि इस पर infinity हो जाती है तो वो certain physical quantity जो कि associated उस particular wave से उस physical quantity को भी डिफाइन नहीं हो पाएगी तो हम लोग कहेंगे कि traveling wave का equation कभी भी tan theta के form में आप observe नहीं कर सकते हैं tan of X plus VT या tan of X minus VT के form में नहीं observe कर सकते हैं बहुत important बात करी गई है अब मैं कहूंगा क्या root over X plus VT represent करेगा तो root over X plus VT यहां पर यह root over X minus VT chance से हो सकता है possible यह हो सकता है कि किसी X or T के लिए इसके value negative में आ जाए और root over something negative यह एक non-real value जो होती है तो इसका मतलब square root of X plus minus VT भी यहां पर traveling wave पो represent नहीं करेगा तो point यहां पर मैंने क्या कहा कि यह function of X plus minus VT होना चाहिए X मतलब X or T का ऐसा form होना चाहिए X is the basically position T is the time जब wave travel करे यह लगो X axis तो यहां पर X यूज कर रहेंगे जैसे कि पहली बात हुई थी तो बात यहां पर यह function well define होना बहुत जरूरी है real value function होना जरूरी है अब physical situation को satisfied जरूर से करे तभी जाकर के वो traveling wave को represent करेगा यदि इस form में है तो अब जैसे मैं कहूंगा X square minus V square T square क्या represent करेगा traveling wave को तो कहेंगे नहीं represent करेगा क्योंकि यह form ही नहीं है X minus BT या X plus BT का यह point है यहां पर तो इस बात को ध्यान में रखना है कि traveling wave को कौन सा mathematical equation basically represent कर सकता है कौन सा mathematical equation नहीं represent कर सकता है अब traveling wave या फिर progressive wave का जो best होता है हमने जैसे कुछ दिर पहले बात करी कि हम लोग generally ले लेते कि sine harmonic तरीके से sine harmonically वो physical quantity generally basically जो है X और किसी पोजिशन X पे किसी पोजिशन X पे वो certain physical quantity with time T जो है sine harmonically oscillate करती है तो यह है Y equal to A sine K x omega T यह sine harmonic traveling wave है plain sine harmonic traveling wave है क्योंकि wave को हम लोग यह दिए बात करें nature of the source के बेसिस पे तो हम लोग कहते है होता है भई spherical waves spherical waves हो होते है जिसमें कि point source से जो wave ओरिनेट होते है और उस case में amplitude distance के साथ change होती है और amplitude distance के साथ जो change होती है वो inversely proportional to r होती है अब cylindrical wave front cylindrical wave front जो होती है वो line source देता है राइट line source का मता हो गया कि आप समझे कि जो आपका tube light है वो एक line source का काम कर सकता है और उस case में amplitude जो होती है वो inversive proportion to root r होती है यहाँ पर नहीं लिखा हूँ लेकिन आप note down कले ना इस सारी points लेकिन मैंने यह जो लिखा है ना plane wave front, plane waves के लिखाई this one is the equation of progressive wave of plane sine harmonic traveling wave तो y equal to a sine kx minus omega t या y equal to a sine kx plus omega t this is the equation of the plane sine harmonic traveling wave बहुत important बात मैंने करी आपके साथ यहाँ पर right और kx minus omega t होगा तो हम लोग कहेंगे यह positive x axis में travel करेगी और यदि kx plus omega t होता तो उस case में यह negative x axis में वो wave travel कर रही होती और y यहाँ पर बार बार कर रहा हूं कि y यहाँ पर y axis नहीं है y is the basically यदि यह displacement wave को represent करेगा तो यह y displacement है displacement of the particle at the mean position x सब किसी position x पर with time t को represent कर रहा है और यदि यह EM wave होता तो y यहाँ पर electric field या magnetic field को represent करता यदि pressure fluctuation pressure wave की बात करेगा तो y यहाँ पर delta p की बात करेगा यह हुगिया यहाँ पर उस physical quantity की maximum value जो कि y यहाँ पर displacement यहाँ जनरली मैं ले रहा हूं तो एक तरस यह displacement amplitude को represent कर रहा है y की maximum value जो कि obvious बात एक एक कोल होगी कब जब sin theta यहाँ पर 1 के एक कोल हो जाए मेरी बात समझ रहे बात कोई यहाँ नहीं तो यह point है यहाँ पर क्ये क्या कलाता है क्ये कलाता है यहाँ पर wave number in particular इसको कहता है angular wave number वेब नमबर ही one by lambda wave number का मतलब क्या number of waves in unit length जैसे कहते है कि lambda is lambda meter में एक wave है तो 1 meter में कितने होंगे 1 by lambda होगा इसलिए कहा जाता है 1 by lambda को यहाँ पर wave number और wave number जितना ज़्यादा होगा तो वहाँ पर energy उत्मी ही ज़्यादा होगी point यहाँ पर यह है अब को कहते है यहाँ पर angular wave number in particular क्योंकि यह 2 pi से मुल्टिप्ला है तो 2 pi by lambda will be equal to the k and k is called the basically angular wave number omega omega is called the angular frequency it is the 2 pi f f is the frequency of the wave f को 1 by t लिख सकते है reciprocal of the time period 2 pi by capital T will लिख सकते है right V, V is called the wave velocity this wave velocity is nothing but it is the omega by k क्या हो क्योंकि हमने बात करा था था ना कि X का coefficient आप 1 कर दीजे X का coefficient 1 करेंगे तो T का जो coefficient हो जाएगा omega by k हो जाएगा तो जब X का coefficient 1 हो तो T का coefficient जो हो जाएगा omega by k that is called the wave velocity और phase velocity तो V यहाँ पर wave velocity है यहाँ फेज velocity है omega की जगा पर 2 pi f प्लेस कीजिए k की जगा पर 2 pi by lambda प्लेस कीजिए you'll get vehicle to f lambda frequency into wave length तो यह तरह से wave velocity को represent कर रहा है right यह point है यहाँ पर आगे बात करते हैं यहाँ पर नॉर्मल ही हम लोग यहाँ पर बात करने जा रहे हैं डिस्प्रेश्मेंट wave के बारे में ज्याधत है यहाँ यहाँ पर why displacement wave को represent करता है इतना तो displacement of the particle को represent कर रहा है जो particle जब wave उसके थूरू pass करते तो particle अपने mean position से क्या कर जाते है डिस्प्रब हो जाती है तो उस case पर हम लोग यह भी जाना चाहते है कि particle की velocity कितनी होगी there is a difference between the particle velocity and wave velocity wave velocity का मतलब है कि wave कितनी velocity से every one second में कितना दूरी कितना meter wave travel कर रहा है अब particle velocity का मतलब हो गया कि एक तरह से particle की displacement per unit time कितनी है तो particle velocity को represent करते है हम लो dy by dt से क्यों क्योंकि y यहाँ पर displacement रहा है और मैं आप dy ना लिकर के मैं डेल वाई लिखा हूँ क्योंकि मैं partial derivative ले रहा हूँ आप partial derivative लेते हुए मैं particular position x को fix कर रहा हूँ एक particular position x पर जो situated particle उसको हम लोग देख रहे हैं कि वो time के साथ उसकी जो y है वो किस rate से change हो रही है तो उस case में हम लोग deal y by delta t जब कर रहे हैं तो x को constant ले रहे हैं मत एक particular position पर particle को देख रहे हैं और in that situation यह तो बाहर रहेगा differentiation से sign का differentiation क्या हो जाएगा cos kx minus omega t right अब फिर kx minus omega t को differentiate कीजेगा तो kx तो constant quantity है क्योंकि x हमने particular ले रखा है इसलिए partial derivative की बात करी गई है तो kx का differentiation क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा t का जो coefficient omega है तो minus omega बाहर हो जाएगा तो that way at t का t के respect में 1 हो जाएगा तो exception of the particle is del vp by del t मतलब velocity का partial derivative with respect to t अब partial derivative लेते हो फिर वही बात आती कि हमने x को क्या कर रखा है fix कर रखा है तो इसका दोबारा derivative में लीजेगा जो आप ले ही सकते है that will be equal to minus a omega बाहर रहेगा cost का differentiation minus sin kx minus omega t तो minus minus क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा अब फिर kx minus omega t से में kx का differentiation 0 minus omega बाहर आजाएगा तो that will come out minus a omega square sin kx minus omega t तो यह हो गया excess amount of the particle मेरी बात समझ रहे है नहीं समझ रहे है तो rewind कीजे अब फिर से चुनिए मेरी बात को को आप तो बार-बार rewind कर सकते हैं कोई दिकत की बात हो रही है right अब बात आती है यहाँ पे डल वा-इव डल मैred x में निकालने जा रहा हूं ताकि मैं relate कर सकता हूँ particle की velocity को wave की velocity को तो del y by del x यदि मैं निकालना जा रहा हूँ तो फिर यहां पर देखिए, यहां पर अब क्या हुआ कि del y by del x का मतलब है कि t को मैंने एक particular time पर निकाल रहा हूँ तो omega t का difference is simply 0 तो इसलिए यह हो कि k a cos k x minus omega t, right अब ध्यान से सुनिये बात को, अब मैंने क्या किया, velocity of the particle और wave velocity को relate करने जा रहा हूँ, तो relate जब करेंगे तो vp will be equal to minus of omega by k del y by del x आ जाएगा, क्या करना है भई, vp और del y by del x को divide कर दीगे, उससे आपका minus omega by k आ जाएगा, इस तरह से particle velocity जो wave velocity से related है, it is very very important relation, बहुत दापे पुछा गया है, कि velocity of the particle will be equal to minus of wave velocity into del y by del x, बहुत important expression है, right, तो अब तक हमने यहाँ पे displacement wave के बारे में बात कर लिया है, और भी types और basic हमने waves के बारे में बात करा, फिर इसके बाद उसी related सारी discussion हो गई है, अब आके बरते हैं हम अब waves यहाँ पर देखेंगे, तो basically transverse wave होता है, और एक होता है अपका longitudinal wave, क्यों होता है, transverse wave में जो होता है, wave जिस डारेक्स में परपगेट करती है, और जो disturbance होती हो perpendicular होती है, right, मतलब जैसे आप waves on the string देखें, waves on the string, जिधर string पर जब wave देखेंगे, तो जिधर string के long wave disturbance होगी, along the direction of the propagation of the wave होगा, तो इसलिए उसको हम लोग करते हैं, यहाँ पर longitudinal wave, तो हम लोग यह जानना चाहते हैं, वही, कि यह transverse wave on the string, उसके velocity क्या होगी, फिर longitudinal wave की velocity क्या होगी, तो आप बात को देखें यहाँ पर, जदे यहाँ पर एक string पर wave प्रपगेट कर रही है, तो obvious सिभाते string पर wave तभी प्रपगेट कर सकते हैं, जब string में कुछ tension हो, और उसके कुछ inertia हो, right, क्योंकि यह mechanical wave है, string पर wave जो travel कर रही है, वो mechanical wave होता है, आपको मैं फिर से बता दो कि mechanical wave, waves को दो तरह से distinguish कर सकते हैं, एक mechanical wave, एक non-mechanical wave, mechanical wave होती है, वो जिसके लिए medium की जरौत होती है, बट waves on the string जो होती हो, mechanical wave होती है, अब waves on the string, mechanical and transverse wave होती है, तो हम लोग यह जाना चाहते हैं, जब वो string पर wave प्रपगेट कर रही होती है, तो wave velocity किस-किस बात पर dependent होती है, एक तो tension in the string, tension कितना है वही, जिस system में slackness होती, उसमें waves travel नहीं करती है, साथ में string की mass print length कितनी है तो इस तरीके से देखा जाता है, तो wave velocity आज़ी, यह root वर T by mu, T is the tension in the string, and mu is the mass print length of this string, जो कि variable भी हो सकता है, constant भी हो सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, अब हमें पता है कि mass print length जो string के होती है, density into cross sectional area, cross sectional area यह हो गई, आपके धियान देजे, cross sectional area यह हो गई, और density, density मत to s, इस cross sectional area को मैं लिख सकता हूँ, pi r square, यदि यह cross sectional area circular है तो, और normally जितने wire होते हैं, सबकी cross sectional area circular ही होती है, तो rho into pi r square, तो velocity of the transverse wave on the string, it is given by root word T by rho into pi r square, यह भी एक important expression है, जिसका काफी ज्यादा numerical problem में, या application के problem में काफी ज्यादा use होता है, जिसके अपर हमनों बात भी क करेंगे, जब लोग concepts को apply करेंगे, right, अब देखिए आपर अगला, अब आती है आपर long channel wave, तो long channel wave की velocity जो depend करती है, वो depend करती है कि, जिस medium वो travel कर रहा है, उसकी modulus of elasticity कितनी है, और साथ में उस medium की density कितनी है, तो यह observe किया जाता है, यह derive भी किया जाता है, कि velocity of the long channel wave in any medium, in any medium, the solid liquid और gas की बात करें, तो उसकेस में root over e by rho होता है, each call the basically modulus of elasticity of the medium, and rho is the density of the medium in which the wave is traveling, यदि यहाँ पे solid medium होती है, तो उसकेस में यहाँ पे root over y by rho होता है, y is called the young's modulus of elasticity of that medium, and rho is the density of the medium, लेकिन यदि वहीं पे long channel wave किसी fluid में travel कर रही होती है, तो e जो हो है, modulus of elasticity हो जाती है, bulk modulus of elasticity, अब bulk modulus of elasticity होती है, minus v dp by dv, minus v dp by dv, bulk modulus of elasticity यह होती है, right, अब बात यहाँ पे आती है, कि यदि sound wave air में travel करें, longitudinal wave air में travel करें, जिसको उन्हों प्रेसर wave भी कहते हैं, जब sound wave air में travel कर रही होती है, तो उसकी wave velocity कितनी होती है, तो wave velocity इसमें क्या है, जब sound wave air में travel कर रही होती है तो air में basically certain type of thermodyneying process हो जाता है अब इसमें Newton सहाम ने ये कहा था कि ये process basically isothermal है अजब isothermal process लेकर कि bulk models of elasticity निकालते हैं तो bulk models of elasticity for isothermal process will be simply pressure of the gas, pressure of the air, pressure of the gas, right तो उस case में velocity of the sound wave in that situation it is root of p by rho, p is the pressure and rho is the density, लेकिन ये formula गलत निकला, क्योंकि इसके थुरू ये theoretical result जो है इसके थुरू जो around velocity of sound air में आती है वो मेरे ख्याल से 280 meter per second के आसपास आती है, normal temperature पे right, तो Newton का formula गलत निकला, Newton के formula को Laplace सहाम ने correct करा, और इसको कहते हैं Laplace correction, Laplace सामने ये कहा कि adiabatic process के under pressure की fluctuation होती है pressure की variation होती है, जब sound wave air में या gas में travel कर रही होती है और जब sound wave gas में travel कर रही होती है, तो उसके bulk model of simplicity जो होती है gamma p के एककोल होता है, gamma is the adiabatic exponent of the gas gamma p के एककोल होता है gamma into p, p is the pressure and gamma is the adiabatic exponent of the gas जो की degrees of freedom related होती है, gamma equal to 1 plus 2 by f, इसके बारे पूरी detail discussion करी गई है heat and thermodynamics के chapter में, जाके देखियो उसे, जैसे gamma monatomic s के लिए 5 by 3 होता है, diatomic s के लिए 7 by 5 होता है, तो root over gamma p by rho आगया, this is the correct formula, यही formula यूज करना है आपको, यह formula गलत है, जो इसलिए इसको होता है, लाप्लास साहब ने दिया इसलिए इसको होता हता है, लाप्लास correction, right, तो root over gamma p by rho, अचुकि हमें पता है कि ideal gas के किसमे p by rho r t by m के एकोल होता है r is the gas constant, t is the temperature, absolute temperature, m is the molar mass of the gas, इस तरह से velocity of sound in gases medium it is जिए जिए root over gamma r t by m, it is जिए जिए root over gamma r t by m, समझने वाली बात है, root over gamma r t by m, gamma is called the adiabatic exponent of the gas, r is called the gas constant, t is called the absolute temperature, m is called the molar mass of the gas right, मेरी बात समझ रहे है, root over gamma r t by m, यही main formula है अब ध्यान सुनिया बात को, जदि temperature constant रहे, तो pressure के change करने के बाब, जो भी velocity of sound change नहीं करती है, क्यों, क्यों कि यहाँ पर temperature constant रहेगा, तो pressure change करेगा, तो density भी change कर जाएगा जिससे कि p by rho का ratio constant रहा जाएगा, तो pressure four times हो जाएजी, temperature वही है तो velocity of sound change यह बात ध्यान में रखना velocity of sound के वल और के वल temperature के gas के temperature के change करने की वज़ा सही change करेगी, और यह ध्यान रखना T यहाँ पर under root के अंदर है, ध्यान रखना इस बात को, राइट तो यह हो गया आपका velocity of the longitudinal wave के बारे में बात आती है अब बात आती है, कि जैसे शुरुआत में मैंने बात करा, कि भाई, कि जब wave एक देगा से दुसरे का propagate कर रहा होता है, तो एक तरस अपने साथ energy लेके चलता है, तो energy carried by the wave क्या होगा, energy कमता हो गया, एक तरस से energy flowing per unit area, per unit time, which is called the intensity, जैसे कमरे में एक कमरे में आप चार बल्व on कर देते हैं, तो उसके इसमें intensity कमरे में काफी ज़्यादा बढ़ जाती है, बढ़ते ही ने बढ़ते बढ़ते हैं, इसका तो यहाँ ही पर एक बल्व के बल्व रखता है, तो वहाँ पर एक कमरे में intensity कम होती है, जोकि एक बल्व on होने से energy carried by the wave per unit time, per unit area कम रहती है, चार light bulb होने से 1208 का चार बल्व लगा दीजे, तो बहुत ज़्यादा light wave आ जाती है, वहाँ पर कहते है intensity बहुत ज़्यादा है, इसका तो वहाँ पर energy carried by the wave भी काफी-काफी ज़्यादा होगी, per unit area, per unit time, तो वहीं पर बात आती है, कि intensity, average intensity की बात हो रही है, it is the basically 2 pi square, a square, f square, rho into v, this one is the basically energy carried by the wave, for the mechanical wave की बात हो रही है, mechanical wave के लिए हमने derive करते है, हम लोग, पूरी derivation इसकी होती है, right, तो इसके directly result की याद रखना है, 2 pi square, 2 pi square, a square, f square, f square, rho into v, a होगया dispersion amplitude, f होगया frequency of the wave, rho होगया density of the medium in which the wave is traveling, v is the velocity of the wave, right, अब यहाँ पर आते हैं कि यह average intensity है, तो average intensity को हम लिख सकते है, average power per unit area, right, यह लिख सकते हैं, तो यदि मैं intensity को area से multiply कर दूँ, तो उस case में हमारे पास average power carried by the wave मिल जाएगा, तो average power carried by the wave कितना हो जाएगा, इसको intensity को cross section area S से मैं मैंने multiply कर दिया, उसे मेरे पास average power carried by the wave मिल गया, right, तो इस तरीके से मैंने आपके सामने अभी तक जो wave का basically हाँ पर सारी बार discuss करी गई है, अभी इसमें और भी कई बाते रहती हैं, जो discuss करना है हमारे को, right, तो यह एक mind map के थुरू मैंने आपको represent किया, waves का सारे concept को, तो अब अगला जो हाँ पर हम लोग discuss करेंगे, superposition of waves के बारे में discussion रहता है, यह dopless defect के बारे में discussion रहता है, तो उसके बारे में discussion करेंगे, फिर हम लोग prompts के उपर work out करेंगे, जो कि आपका यहाँ पर related to the waves रहेगा, राइट, तो मेरे खिला से सारी बाते आपको समझे में आई होगी, चुकि मैं थोरा जल्द जल्द बताया हूँ, तो जरूर जरूर से आप यदि नहीं बाते पकड़ आ रहा है, तो आप उसको repeat करके देखिए, राइट, तो यह point है यहाँ पर, तो definitely lecture को अब तक like नहीं किया, तो like कर दिजिए, लोगों को हमारी channel के बारे बताईए, जितना ज़्यादा बता सकते हैं, ताकि उनको भी हमारे काम से benefit होगे, राइट, okay, thank you and thank you very much, मिलते हैं अगले session में, और कुछ नहीं बाते करने के लिए, राइट, मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे साथियों, हम लोग बढ़ते हैं आगे, और waves का जो अगला topic है कुछ, उसके उपर discussion करते हैं, already जो mind map कि तो मैंने discuss करा था, वो traveling waves से related है, राइट, traveling wave के उपर बात हो गई थी, equation of traveling wave क्या होएगा, फिर इसके बाद, velocity of the transverse wave on the string क्या होएगा, velocity of the longitudinal wave on, जो है, या velocity of the sound wave बगर के बारे में discussion हो लिया था, अब हम यहाँ पर बात करना शुरू कर रहे हैं, start कर रहे हैं, वही कि, superposition of waves, आपको पता ही है, कि जब भी किसी भी जगह पे, या कोई भी जगह पे ले लिजए, दो या दो से ज़्यादा sound wave हो जाए, दो या दो से ज़्यादा light wave हो जाए, तो normally क्या देखते हैं, वहाँ पर intensity बढ़ जाती है, जैसे दो लोग बात कर रहे होते हैं, जैसे तीन लोग बात कर रहे हैं, चार-पांच लोग, क्लास में कई लोग हैं, जो बात कर रहे होते हैं, तो देखते हैं कि, वहाँ पर noise हो जाता है, noise is nothing but, it is the basically superposition of waves, intensity का बढ़ना, it is nothing but, it is the superposition of waves, जैसे एक कमरा है, इस कमरे में मैं सब्सक्राइब कोई कमरा है आपका, वहाँ पर एक बल्ब को रखते हैं, फिर दो बल्ब कर देते हैं, तीन बल्ब कर देते हैं, तो कमरे में intensity light की क्या गर जाती है, बढ़ जाती है, it is nothing but, superposition of waves, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, कि एक तरह से जो different source of light है, उससे कई सारे अलग-लग EM waves आ रहे हैं, हना पहले के बल्ब एक light source था, तो एक OC के बल्ब EM waves था, अब क्या हो रहा है कि दो-तीन light source होने से क्या हो रहा है, कि सारे सब बस light source से EM waves आ रहे हैं, अब superimpose हो रहे हैं, तो उसकी बाज़े से वहाँ पर intensity बढ़ जाती है, तो यह कुछ ऐसे basic principle है, जो हमेशा ही आपजर करते हैं, superposition of waves की बाज़े से, अब superposition of waves का मतलब आपको समझ में आई गया होगा और आता ही होगा, कि it is nothing but basically, कि जो आपका y है, एक y1, y2, y3, इसको हम लोग add up कर देते हैं, या तो vectorally add करते हैं, या हम लोग यहाँ पर इसको algebraically add करते हैं, depend करता है इस बात पर, कि जो physical quantity है, जिसके थूँ हम लोग waves को describe कर रहे हैं, like जैसे माली आजा है, कि मैं EM wave को describe कर रहा हूँ, तो EM wave को जब describe करूँगा, तो हम पर electric field को add up करेंगा, तो electric field एक vector quantity है, तो उसका vectoral addition हो जाएगा, magnetic field एक vector quantity दो, magnetic field का vectoral addition हो जाएगा, लेकिन माली आजा है, प्रिसर वेव है, प्रिसर वेव जैसे sound wave, sound wave is termed, the pressure wave, उसके समें हम लोग जो pressure variation है, मैं जैसे बोल रहा हूँ, एक और बंदा बोल रहा है, तो जुह pressure variation उसका algebraic addition होगा, क्योंकि वहाँ पर pressure wave बेसिकली एक scalar quantity है, अब displacement wave की जाब बात करें, तो वहाँ पर एक तरह से vectoral addition होगा, नॉर्मली लिखा जाते है, y equal to y1 plus y2 plus y3 plus y4, और जहां पर y1, y2, y3 individual waves हो गए, जो की individual wave के physical quantity हो गए, जिसको हम लोग add up कर रहे हैं, अब यहाँ पर देखेगा ध्यान से यहाँ पर, इस super positional waves के उपर बात ही कर रहा था, तो वही मैंने आपको बताया, कि y will be equal to, सब ज़ेगा लिखा रहा था है, y equal to y1 plus y2 plus y3 plus y4, यह बार-बार कर रहा हूं कि इसका vectoral addition भी हो सकता है, या फिर this color addition भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि जो physical quantity add up करी जा रही हो vector है या this color है, और सबसे बड़ी बात किया, पूरे physics में ही basically super position principle applicable होता है, जैसे मालो चार फोर्स लग रहे हैं तो उसका vector sum लेता है, यह vector sum लेने का मतलब ही क्या है, वेक्टर sum लेने का मतलब ही क्या है, वेक्टर sum लेने का मतलब ही क्या है, जैसे आप electric फोर्स निकालते हैं, ऐसे करके निकाल लिया, अलग-अलग electric field अलग-अलग sources की वज़ा से, अब फिर net के लिए वहाँ पर उसका आपने vector sum लेने लिया, this is called the principle of superposition, तो यही बाली बात है, आप वही सब जग़ा पर लागू होता है, तो waves में भी यही बात है, अब जब superposition of waves होती है, तो basic जो हमेशा देखते हैं, कि intensity का, light की case में intensity का बढ़ जाना कमरे में, तो वो भी superposition of waves के बारे में बात करा, जैसे पीछे ही बात करा, चार-पांच लोग बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर sound, net, जो intensity बढ़ जाना, वो भी एक तरह से, या noise हो जाना, तो यह सब superposition of waves की वज़े से direct observation है, अब कुछ observation ऐसे भी हैं, जो कि basically under certain conditions होते हैं, under certain conditions, मतलब जो superimposing waves हैं, उसके बीच में एक certain conditions होना चाहिए, तब ही जाकर तो हो सकता है, जैसे इसमें क्या क्या है वई, एक तो आपका होता interference, देखें आप इस superposition of waves की वज़े से, मैंने एक interference लिखा हुआ है, bits लिखा हुआ है, और standing wave लिखा हुआ है, तो यह तीन main है, जो इसके उपर हमारा discussion रहता है, जो आप हमारे सब जगा पे, हमें physical situation के उपर, describe करना होता है इनके उपर, क्योंकि इसकी basically, हर जगा पे, that means हर जगा का मतलब क्या हो गया, कि scientific इसकी utility है, technological utility है, इसकी इसके उपर हमें काफी यादा, discuss करना पड़ता है, तो एक-एक करके हम बात करते हैं, सबसे पहले phenomenon of bits के उपर बात करते हैं, इसके उपर, right, अब यह होता क्या है, इसके उपर पहले मैं बात कर लेता हूँ, होता क्या है वही कि, और दूसरी बात मैं आपको बता दूँ, super position of waves के बलना सूचना कि sound wave के लिए, हाना कि sound wave या waves on the string के लिए, चुकि यहाँ पर जो chapter waves है, उसके mainly इसके उपर focus करा जाता है, यह किसी भी wave के लिए हो सकता है, electromagnetic wave के लिए भी होता है, तो phenomenon of bits जो है, sound wave को भी लेकर कर सकते हैं, और EM waves, मत्तब आप्टिकल bits इसको करते हैं, दो light wave लेकर के भी करा जाता है, अब इसके बारे में पहले समझे लेते हैं, कि यह phenomenon under what condition होगा, सबसे पहली बात है कि जो super imposing waves होनी चाहिए, उनके बीच की जो frequency difference होनी चाहिए, यदि मैं sound wave की बात करता हूँ, तो frequency difference होनी चाहिए, एक 300 Hz हर्ज है तो तूसरा 302 Hz हो जाए, 301 Hz हो जाए, जनरल ही यह कहा जाता है कि अप टू 10 Hz का difference हो, right, sound wave की case में, और यह in general कह सकते हैं हम लोग, कि जो wave की frequency है, उसके respect में जो 1-2% का difference होना चाहिए, जैसे 300 Hz हर्ज है, तो 1% हो किया 3 Hz, मतलब अप टू 3% तक लिया जा सकता है, right, 300 Hz के range वाला जो waves को superimpose कराएंगे, तो उस case में phenomenon of width तब observe किया जाएगा, जब generally जो है, जो frequency उसका up to 3% तक दूसरा wave, दोनों wave के बीच के difference हो, तो sound wave के case में, normally 10 Hz का difference हो, मालो 300 Hz हर्ज है जी, तो 300 Hz हर्ज है, 300-400 Hz हर्ज है, लेकिन मालों की आपका की, दो light wave को लेके कराएंगे, जिसको हम लोग करते हैं, optical bits, तो वहाँ पर क्या होता है, frequency difference आपको लगेगा बहुत बड़ा है, लेकिन light wave की frequency का range होता है, 1015 Hz हर्ज होता है, 1015 Hz के respect में देखा जाए, तो difference बड़ा दिखेगा आपको, difference बड़ा दिखेगा, बट उसके respect पर 1-2% पर ही काम होता है, मेरी बात समझे बात को यहाँ पर, यदि माल ले जाए, कि दो radio wave लेकर के, मैं phenomenon of bits को अबजर करता हूँ, तो उस case में frequency difference जो होती है, वो 1000 Hz के आसपास होती है, क्योंकि radio wave की frequency जो होती है, मेगा हर्च के order में होती है, तो जनरली लोग यह सोचते हैं, कि frequency difference 2-3 Hz, 2-3 Hz का मतलब क्या हुआ, कि basically, जो frequency use करी जा रही है, phenomenon of bits को observe करने के लिए, उसके respect में 1-2% का, जो दोनों के बीच में difference होना चाहिए, तो sound wave के case में normally 10 Hz, और यदि मैं optical bits के case में कहूँ, तो वो बहुत बड़ा frequency difference का लगता है, बट frequency जो use होती है, उसके respect में वो काफी काफी कम होता है, मेरी ख्यास से मेरी बात आप समझ रहे होंगे, तो पहला मैं basic condition यह बताया आपको, कि जब भी दो waves के बीच का frequency difference काफी काफी कम हो, और उसको यदि super impulse कराया जाए, तो उस case में intensity time के साथ change होते हुए observe करी जाती है, आपको यदि मैं sound wave की बात करें, कि दो sound wave को आप super impulse कराते हैं, तो उस case में intensity जो observe करेंगे, maximum intensity है, maximum intensity घरते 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 मिनिमम हो जाता है, silence हो जाती है, silence के बात फिर बरते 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 एक loudness आता है, मतलब maximum intensity आती है, और यह एक regular interval पर होता है, जब ऐसा हो जाए कि intensity time के साथ इस तरह से आप observe कर रहे हैं, यदि sound wave की बात करते हैं, तो हम लोग करते हैं बही कि वहाँ पर phenomenon of bits की observation है, अब light wave की case में आप देखेंगे, आप वहाँ पर light wave की obvious से बाते हैं, देखेंगे आप जिसमें की light की intensity जो देखाई देगी आपको, एक बार maximal light की intensity देखाई देगी, घरते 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 बिल्कुल हो सकता है darkness हो, या हो सकता है कि dark relative बात करें हम लोग, intensity minimum हो जाती है, अब फिर बढ़ते बढ़ते फिर एक maximal light की intensity आप देखेंगे, फिर ये बात होगी, वहाँ पर ये observation देखेंगे आप एक particular जगह पर, the frequency difference between two waves is very small, two or more waves में भी हो सकता है, यह नहीं कि दो ही waves जादा भी हो, तब भी हो जाता है, तीन waves में भी हो सकता है, two or more waves के बीचे frequency difference काफी काफी कम हो, तो intensity will change with time from maximum value to minimum value, and यह एक periodic phenomena है, right, यह point है यहाँ पर, अब क्या होता है वही कि यदि माल लिया जाए कि perfect observation तब होती है, जब दो wave के amplitude जो है वो equal रहे, यदि different भी amplitude रहेगी, तब भी आपको perfectly जो है, maximum, minimum तो होगा, बट minimum की intensity उसकेस में exactly zero नहीं होगी, यह point है, और exactly दोनों wave के amplitude same हो गई, तो उस case में आप sound के case में intensity एक जग़ा पर बिल्कुल silence होगा, और एक जग़ा पर maximum intensity होगी, right, और intensity time के साथ इस तरह से graph होता है, यहाँ पर देख रहे हैं, ऐसे करके change कर रहा होता है, और यह intensity की एक frequency of intensity variation होती है, यही frequency of intensity variation का मतलब हो गया, कि number of maxima in one second कितना होगा, number of minima in one second कितना होगा, जिसको में bits frequency भी कहते हैं, और यह bits frequency की जो value आते हैं, जो derive होती है, that will be equal to mod of f1 minus f2, mod इसलिए देदिया कि f1 बढ़ा है, f2 बढ़ा है, तो नहीं पता है हमारे को, क्योंकि मैंने 2 frequency ले रखा है, एक f1 ले रखा है, दूसरा f2 ले रखा है, तो this is called the bits frequency, that is nothing but, it is the frequency of intensity variation, देखें, यहाँ पर यहाँ maxima है, यहाँ पर maxima है, this is called the basically time period, यह time जो आता है, 1 upon mod of f1 minus f2 आता है, जिसको में लोग करते हैं, bits time period, इसका reciprocal ले ले लेंगे, तो यह bits frequency आ जाएगा, जिसको हम लोग define करते हैं, number of maxima और number of minima observed in one second, इसको कहते हैं bits frequency, चुकि इस chapter में और हमारी scope के अंदर, सारी बाते sound waves को ले करके हैं, इसलिए हम लोग सुनने वाली बात करेंगे, हलांकि optical bits भी होता है, इसके पर भी same mathematics लगती है, same physical concepts exist करते हैं, पर भी, तो मैं फिर से बात कर रहा हूँ, कि यह दी दो frequency है, दो wave है, दो wave, यह की frequency f1 है, दो से एकी frequency f2 है, और उनके बीच का difference काफी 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 कम है, तो उस case में आप observe करेंगे, कि वही कि certain number of maxima, certain number of minima in one second, राइट, इस is called the bits frequency, number of maxima और number of minima in one second, intensity variation होती है, और bits का time period जो हो जाएगा, reciprocal of 1 by, reciprocal of f1 minus f2, mod of f1 minus f2, that means bits time period is, 1 upon mod of f1 minus f2 होगा, राइट, frequency of amplitude variation, क्योंकि हमें पता कि intensity proportional to a square होती है, तो amplitude भी obvious बाते change कर रहा होगा, तो amplitude की variation जो होती है, वो mod of f1 minus f2 by 2 होती है, definitely amplitude time के साथ उस जगह पे change कर रहा होता है, net amplitude जो net wave होगा, उसके amplitude time के साथ definitely उस जगह पे change कर रही होगी, तब भी जाकर के वहाँ पे intensity change कर रही होती है, और यह भी amplitude भी basically regular interval पे change कर रहा होता है, जिसकी frequency जो होती है, mod of f1 minus f2 divided by 2 होती है, अब frequency of the resultant 2 होता है f1 plus f2 divided by 2, तो यह बहुत-बहुत important है, जिसको आपको धियान में रखना है, और यह काफी important phenomena है, इस frequency जिसके काफी जादा utility है, अब इसकी utility खास कर कहाँ पे देखी जा सकती है, हम लोग वहाँ पे देख सकते हैं, कि मान लिया जाए कि आपके बाद 2 tuning fork है, और एक tuning fork की frequency पता है, दुसरे की tuning fork की frequency नहीं पता है, तो आप वहाँ पे पता करने के लिए इस concept को यूज कर सकते हैं, यह point है यहाँ पे, अब सोचेंगे यह कैसे कर सकते हैं, देखी यहाँ पे, अब सपोर्ज यहाँ पे एक tuning fork अभी जिसकी frequency 300 Hz है, tuning fork का आपने देखा होगा लाब में, तुनिंग fork में arms होता है, यहाँ थी 300 Hz frequency लिखा हुआ है, इसका तो उसका arms यहाँ हलके ऐसे थोड़ा सा मारते हैं, तो उसका arms का जो है, वो 300 per second basically oscillate कर रहा होता है, और उसी frequency का basically sound wave वहाँ पे generate होता है, in the medium air, क्योंकि वो जो air उसके साथ contact में होगा, उसको भी 300 times per second क्या करा देगा, वो oscillate करा देगा, जिसकी वैसे sound wave की frequency 300 Hz आप observe कर सकते हैं वहाँ पे, तो माल लिया जाए कि एक frequency 300 Hz का tuning fork का, दूसरी वाली की frequency हमें नहीं पता है, तो दोनों का आपको क्या करना है, एक साथ sound करना है, sound करने को तो दोनों के arm को एक साथ बजाएए, और फिर observe कीजिए, कितना number of maxima या number of minima आप observe कर सकते हैं, तो एक की frequency माल लिया जाए 300 Hz जी, जो known है, दूसरी की नहीं पता है, दोनों को आपने sound किया, और आपने ये observe कि दो बार maxima सुनाई दे रहा है एक second में, आप ये कैसे करेंगे, एक stop watch ले लिजेगा, और एक minute में count कीजिए कितनी बार maxima हुआ या कितनी बार minima हुआ, मतलब observation देखेंगे, सुनाई देगा आपको कि कितनी बार सबसे ज़्यादा loudness हो रही है, तो पता चला कि एक minute में 120 टाइम्स आपको सबसे ज़्यादा sound सुनाई दे रहा है, सबसे intense sound, और या फिर 120 टाइम्स जो बिलकुल almost silence है, तो हो गया क्या है यहाँ पे, कि एक minute में यदि आपको 120 टाइम्स मैक्समा या मिनिमा सुनाई दे रहा है, तो इसका उतर एक second में कितनी बार हो गया, दो दफ़े हो गया, इसका उतर दोनों की बीच का frequency difference definitely 2 hertz का है, तो 300 hertz यदि एक की frequency है, दूसरे की definitely 298 hertz होगी, या 300 2 hertz होगी, यह बात पता चला यह नहीं पता चला आपको, तो यह से हमाने पता चल गया, कि दूसरे वाली की prevalence frequency क्या होगी, अब इसके बाद भी हम लोग पता कर लेंगे, कि और further कहा जाएगा, तो उसके लिए क्या कीजिए, कि क्या कर सकते हैं, कि फिर से उसी tuning 4 को, आप क्या कीजिए, कोई एक tuning 4 के लिए जैसे 300 अच वाला, उसके उपर हलके से wax डाल दीजिए, हलका सा उसे भारी कर दीजिए, हलका सा, या हलके से gis दीजिए, तो उसकी frequency चेंज हो जाती है, आप कहेंगा, इसे क्या हो जाएगा वई, तो frequency चेंज होते हैं, इनवर्सी प्रपोर्शन टू इनर्सिया, ऐसा क्यों है, देखें, टाइम प्रियेड आप SHM देखेगा, या हम लोग SHM में देखते हैं, टाइम प्रियेड टी कोलो 2 बाई रूट पर M बाई के होता है, तो एक तरह से time period proportion to inertia है, या हम लोग कहेंगे frequency इन alternativesia प्रोपोर्शन टू इनर्सिया, यही सेम बात तो महापे भी लागू होगी, तो frequency of the tuning 4 के इनवर्सी प्रोपोर्शन टू इनर्सिया, तो inheritance के बढ़ने से, बढ़ने से मतलब wax उसमें डाल दिया आपने, तो wax डालने से उसकी inertia बढ़ गई, तो frequency घड़ जाएगी, यदि आपने उसे घिस घिस घर, घिस दिया मता फाइल कर दिया, फाइल कर देने से क्या होता है, हलकी सी उसकी mask घट गई, तो frequency उसकी बढ़ जाएगी, तो यह ध्यान में रखना है, कि frequency inverse to inertia होते है, tuning 4 की, या कोई भ wax डाल दीजे, मैंने का नो wax डाल दीजे, wax डालने से क्या होगा, कि उसकी frequency slightly क्या कर जाएगी, अब घड़ जाएगी, अब उसके पर डाल देने, दुबारा आप sound कीजे, unknown जो tuning 4 के, दोनों को, दुबारा sound कीजे, अब फिर से observe कीजे, कि कि कितना basically number of maxima या number of minima आ रहा है, उ उसके थुरू मुझे पता चला कि उसकी frequency या तो 298 हर्ज है, या 302 हर्ज है, आपने उसके पर wax डाल दिया, जो 300 हर्ज वाला है, अब फिर से sound किया, अब इस case में observe किया कि, भई, number of maxima बढ़ गई है, number of maxima क्या कर गई है, बढ़ गई है, अब number of maxima बढ़ गई है, तो ये ब 299 हर्ज पहुँच गई होगी, यदि 299 हर्ज पहुच गई है, और मैं original जो वो unknown frequency उसको 302 हर्ज मानूँगा, तभी तो frequency difference बढ़ेगा, तभी तो number of maxima बढ़ेगा, यदि माल लिया जाए कि जो unknown frequency है, जिस तो निपर के frequency निकालनी है, उसका माल लिया जाए 298 हर्ज लेंगे अगर जो 300 हर्ज वाला उसमें wax डाला तो उसकी frequency क्या करेगा, गड़ गई है, तो 299 पे पहुच गई होगी, या 298 पे पहुच गई होगी, या 297 पहुच गई होगी, तो उसके इसमें number of maxima जो हो जाएगा, उल्टा गड़ जाएगा, तो logic समझे बात को, पुरा मैं प्रॉ प्रिक्वेंश का one of the application यह है कि जो frequency हमें नहीं पता है, उसके थुरू हम लोग पता कर सकते हैं, जैसे दो vibrating आप वो ले लिजे, wire ले लिजे, sitar, guitar ले लिजे, तो इस एक की frequency पता है, दूसरे की frequency नहीं पता है, तो using this experiment, using this phenomenon हम लोग पता कर सकते हैं उसके बारे में, तो मेर जो superposition of waves की वएसे जो principle है यहाँ पर, वो basically यहाँ पर हम लोग बात करते, standing waves और stationary wave, जो कि हमने लिख रखा है, यहाँ पर standing waves और stationary wave, अब standing waves का मतलब समय लेता है, standing wave का मतलब एक तरसे wave जो stand कर गई है, wave stand कर गई है, energy stand कर गई, energy confined होई एक जगह पे, उसके beyond नहीं जा रहे, उ standing wave, या stationary wave काते हैं, अब यह कब होता है जी, तो हम लोग क्या कर सकते हैं यहाँ पर, कि जब दो waves ले लिजे, दोनों wave के amplitude same हो, तो बहुत अच्छी बात, यह बहुत अच्छी बात है, नहीं भी amplitude same रहा, तब भी यह phenomenon observe कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर amplitude same ले ले लेता हूँ, दोनों की wave number same होनी चाहिए, मतलब wavelength same होनी चाहिए, frequency भी same होनी चाहिए, but they will travel in opposite direction, right, अब यह ऐसा कैसे होता है वही, तो ऐसा होता है कि एक incident wave हो गया, दुसरा reflected wave हो गया, उस case में यह बिलकुल हम हो ऐसा तरह का wave generate कर देते हैं, कि string ले गया, जैसे यहाँ पर देख रहा है, एक traveling wave डाल दिया, दूसरे end पे गया, वो reflect हुआ, तो incident wave और reflected wave जब super impulse होता है, उस case में यह बात नहीं वहाँ पर justify हो जाती है, कि दोनों के amplitude जो है, ऐसे practically देखा जाए, तो amplitude equal नहीं होती है, यह मैं ideal situation में बता रहा हूँ, कि amplitude यहाँ पर equal हो जाए, right, आना भी हो, तब भी य test observation तब होती है, जब कि दो waves, बोथ will travel in opposite direction, नहीं compulsory है condition, they can have the same amplitude, but they must have the same frequency, they must have the same wavelength, उस case पे हम लोग यहाँ पर standing wave को observe कर सकते हैं, तो एक का equation में लिखता हूँ, a sin kx minus omega t, तो दुसरा अबेसे बात a sin kx plus omega t लिखा जाएगा, तो y equal to y1 plus y2 के basis पे a sin kx minus omega t plus a sin kx plus omega t, जब थ हो रहा से mathematics लगाएंगे, trigonometry लगाएंगे, तो resultant wave का equation आ जाता है, 2a sin kx cos omega t, जरूई नहीं कि यही हो, 2a cos kx sin omega t भी हो सकता है, 2a sin kx sin omega t भी हो सकता है, और दोनों cos cos भी हो सकता है, और मैं बार बार कर रहा हूँ कि यदि a1, a2 भी रहा, तब भी observation हो जाती है, बट उसके परफेक्ट जो है, standing wave नहीं आ पाता है, वो combination एक तरस बनता है, stationary wave and some part of the traveling wave का, मैं यहाँ पर idealized situation बात कर रहा हूँ, जब कि दोनों wave के amplitude same रहे, अब इसको कहता है, amplitude of the resultant wave, 2a sin kx को कहा जाता है, amplitude of the resultant wave, अब क्या होता है कि कुछ ऐसे points यहाँ पर आ जाते हैं, जो permanently rest में र तो permanently rest में, permanently वहाँ पर कुछ होई नहीं रहा है, कुछ physical quantity, कोई variation ही नहीं हो रही है, तो उसके beyond energy जाएगी ही नहीं, ऐसे point को हम लोग कहते है, node, अब displacement wave को लेके कहते हैं, तो displacement node हो जाता है, यह प्रेसर wave को लेके कहते हैं, तो pressure node हो जाता है, तो यह depend करता है, right, क्या wave यूज करी गई है, that means, कुछ ऐसे certain points होते हैं, जहाँ पे कोई भी basically उस point के, यहाँ बात करें, तो कोई भी उस point के, कोई variation नहीं, मतलब vibration नहीं हो रही होती है, तो अभी हम लोग यहीं बात करें थे, कि कुछ ऐसे points होंगे, जहाँ पे basically y के value 0 होगी, यहाँ यहाँ 0 हो गई, that means, 2a sin kx 0 हो गया, यह समझे बात को, permanently y 0 होने का उतलब है, कि हमेशा ही basically y 0 है, तो यह तभी possible है, जब 2a sin kx 0 हो, that means, sin kx के value 0 हो, तो कुछ ऐसे points होंगे, जहाँ पे dispersion node बनेगा, and dispersion node को define का जाता है, जहाँ पे y के value 0 होती है, that means, sin kx 0 होता है, जब sin kx 0 हो जाए तो उसे आपको कई सारे x की value मिल जाएगी, इस points को कहते है, node, उसी तरही से कुछ ऐसे points होंगे, जहाँ पे sin kx के value plus minus 1 होगी, that means, वहाँ पे basically amplitude सबसे जादा होगा, उसको कहते है, displacement anti node, और उस case में, displacement anti node की value, वहाँ पे 2a के equal होगी, amplitude will be simply 2a, at the most 2a जा सकता है, a plus a, और यद प्रिकल सी बात है, a1, a2 दोनों add हो गया, तो a1 plus a2 हो जाता है, यह दो force add होते है, same direction में, तो f1 plus f2 हो जाता है, opposite direction में, तो f1 minus f2 हो जाता है, दोनों की magnitude सेम हो गई, तो net force 0 हो जाती है, opposite direction, वही वाली बात यहाँ पे हो रही है, और जब a, और दूसरा minus a मिला, तो 0 हो गया जहाँ पे amplitude basically two a equal है, a dash two a equal है, उसको गते displacement anti-node, right, तो मैंने यह दिखा रखा है कि node, anti-node, node, anti-node, दो node के बीच का distance जो होता है, वो lambda by 2 होता है, दो anti-node के बीच का distance भी lambda by 2 होता है, node और anti-node, adjacent node और anti-node की बीच का distance lambda by 4 होता है, यह निकाला कैसे जाएगा, वही जो मैंन minus 1 कर दीजएगा, तो उसे x के कई सारी value आईगे, जो की basically anti-node के लिए होएगा, right, तो यह point है यहाँ पे, तो यह काफी-काफी important point है, अब मैं बार-बार यह कर रहा हूँ कि यहाँ जरूरी नहीं कि sin kx हो, यह हो सकता है cos kx p हो, यह बात ध्यान में रखने माली बात है, right, next step देखिए, अब यह जो standing wave होती है, standing wave कहां को हम लोग realize कर सकते हैं, एक तो यहाँ पर क्या होता है, कि एक string ले लिजे, वो string को दोनों end पर बांदीजे, दोनों end को बांदने का मतलब जहाँ पर बंद गया, जहाँ पर वो point कभी vibrate होई नहीं सकते है, fix कर दिया आपने, जो point fix हो गया, वो कभी vibrate करी नहीं सकते है, इसलिए उहाँ पर displacement node ही होगा, right, जैसे मैंने एक string ले ले लिया, और इस string को यहाँ पर बांदिया, यहाँ पर बांदिया, दो जगा पर बांदिया, बांने का मतलब है, वहाँ पर rigidly clamp कर दिया, मैंने, that's why this point and this point will always form the node, अब बीच मे equal to कितना L, length of the string, तो lambda equal to 2L आगया, यदि lambda equal to 2L आगया, तो frequency will be equal to क्या होता है, V by lambda, चुकि string है, string को अपर transverse wave प्रपगेट करती है, transverse wave, अज जैसकी wave loss क्या होती है, root over T by mu होती है, तो उस case में frequency क्या हो जाएगा fundamental mode में, 1 upon 2L root over T by mu, अब अगला mode, जिसको हम लोग कहते है, first harmonic भी, समझे बात को, first harmonic, 1 upon 2L root over T by mu हो इनों है, first harmonic, fundamental frequency, बहुत important है, अब second harmonic, जिसको excited mode कहा जाता है, उसमें क्या होगा, कि अलग से कुछ frequency, अलग frequency से आप भाइबरेट कराईए आपको, और वो frequency जिसके उपर अगला vibration होगा, वो definitely twice of the fundamental frequency होगा, समझे बात को, यहाँ पे, f equal to 1 upon 2L root over T by mu हो गया, suppose इसकी value 80 hertz आगी, इसका मतलब 80 hertz का frequency इसके वहाँ पर वहाँ पर standing wave develop करी गई है, अब 80 के बाद आगला जो है, definitely 160 hertz बारा होगा, in between में वो vibrate ही नहीं करेगा, 2 upon 2L root over T by mu, उस case में क्या होगा, यहाँ पर एक node और बढ़ जाएगी, अब 2 loop बन जाते हैं इसके, यहाँ पर एक single loop मैं दिखाया हो, कब, जब basically fundamental mode हो, fundamental frequency हो, first harmonic हो, second harmonic में एक node और बढ़ जाएगी, तो 2 loop बन जाएगा, third harmonic में 3 loop हो जाएगी, इस तरीके से होती है, तो हम नह लिखा हो है यहाँ पर, F equal to P upon 2L root over T by mu, यह Pth harmonic के लिए, Pth harmonic, P equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ऐसे चलेगा, तो first harmonic, 1 upon 2L root over T by mu, where T is the tension in the string, mu in 9, mass per unit length, जो की density into cross section area के equal होता है, right, L is the length of the string, तो fundamental frequency, 1 upon 2L root over T by mu, जिसको हम लोग first harmonic करते हैं, अगला जोगे, इसका twice, फिर thrice, फिर four times, फिर five times, यह सारे frequency यहाँ पर develop होएंगे, जब string को आख के दोनों end को आप clamp कर देते हैं, rigidly, और इस चिच को आप realize कर सकते हैं, यहाँ पर sonometer wire experiment होता है, जिसके through half class 11th में यह experiment कराई ज जाती है, जहाँ पर यह पूरे के पूरे phenomenon को आप practically realize कर सकते हैं, बहुत important है, यह धियान में रखता है, अगला देखिए यहाँ पर, अब अगला क्या होता है, organ pipe होती है, organ pipe फ्लूट जैसे, मतलब बासुर एक one of the example, organ pipe का, तो organ pipe में क्या होता है, वहाँ पर जो उसके अंदर organ pipe के अंदर जो air होता है, या gas होता है, उसके अंदर हम लोग यहाँ पर longitudinal standing wave develop करते हैं, अब दो तरह के organ pipe होते है, एक organ pipe होता है, open organ pipe, अब दूसरा होता है, यहाँ पर closed organ pipe, open organ pipe में क्या होगा, दोनों end open होएगा, जी, अब जब दोनों end open होएगा, तो open end displacement anti node बनता है, अब pressure node बनता है, यदि मैं इसको dispresent wave के थरह realize करूँगा, तो यह होगा, pressure wave के थरह realize करूँगा, तो यहाँ पर pressure node, यहाँ पर pressure node, यहाँ पर pressure node बनेगा, यहाँ पर बनेगा, यहाँ पर भी होता है, incident wave, reflected wave, superimpose होती है, और उसके बाद basically long channel waves, long channel standing wave के formation होती है, in the air or in the gas contained in the pipe, right, तो इसके जो frequency होती है, V upon 2L होती, L is the length of the tube, fundamental frequency है, first harmony की, यह कैसे आएगा, देखे, यह सबसे minimum possible case है, जिसमें की open end पे, displacement anti-node, यहाँ पे भी displacement anti-node, बीच में node, अब क्या होगा, length of the tube, L के equal है, तो L will be equal to lambda by 2, lambda equal to 2L आ गया, तो frequency V by lambda होती है, तो V by 2L आ गया, यहाँ पर, V is the velocity of sound, which is given by root for gamma RT by M, V is the velocity of sound, which is equal to the velocity of sound in the gas content in the pipe, which is given by root for gamma RT by M, gamma is called the adiabatic exponent, R is called the basically gas constant, is called the temperature, जो भी हमने distance भी कर रहा है, पीछे अभी, M is called the molar mass, यह वाली बात है, अगले में क्या होगा, अगले mode में एक और basically यहाँ नोट दिख रहा है, एक और नोट पर जाएगा, बीच में, तो 3B by 2LiB, फिर 4B by 2LiB, ऐसे करके आईगे, इसका अगला इसमें 1st, 2nd, 3rd, 4th, सारे तरह के हार्मोनिक यहाँ पर open pipe में exist करते हैं, बहुत important point है यहाँ पर, अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भई कि माल लिया जाए, बीबाइ 12, 80 Hz आ गया, माल लिया जाए, तो अगला frequency definitely उसके अंदर जो है, basically 160 Hz का ही बनेगा, same length of the tube लेते वे, यह समझे बात को, फिर अगला 80 का 3 times, 80 का 4 times बनेगा, इसके अंदर, यह बात बहुत important है, यह धियान में रखना है आपनों को, अब धियान से सुनिए बात को, यहाँ पर हमने क्या क्या है, एक जो है, एक exemption यहाँ पर पाइब से बाहर चला जाता है, चितना length जाता है, उसको कहते है end correction, यह कहा जाता है, कई जोग आप इसको laplace correction भी कहते हैं, जिसकी value E से denote करिया आते है, और E की जो value होती है, 0.6 times of the radius of the tube, 0.6 times of this radius of the tube होती है end correction, इसका मतर क्या हो गया, कि actually displacement anti node के बीच का distance L plus 2E है, क्योंकि इ यहाँ पर हो जाएगा actually V upon 2 into L plus 2E, मेरी बात समझे, L plus 2E मैंने लिखा नहीं है, मैंने समझाने कियोंकि इतना सारा कुछ लिखा नहीं जा सकता है, तो इसलिए यहाँ पर L plus 2E होगा, L length of the tube plus twice of the end correction, और end correction के वेली जो होती है, 0.6 times of the radius of the tube के एकोल होती है, समझ यह बात को, तो कहीं पर दिए end correction की बात है, समझ जगा पर neglect करा जाता है end correction, लेकिन end correction को consider करा जाए, तो E यहाँ पर आएगा, E is called the 0.6 times of the radius of the tube, इसका तो fundamental frequency जो actually हो जाएगा V upon 2 L plus 2E, L plus 2E, bracket में रहेगा, bracket में L plus 2E, E is called the end correction, which is 0.6 R, right, तो यह हो गया open pipe के लिए, अब एक close drawing pipe देखे, यहाँ एक end close देखे, यहाँ देख रहे हैं, जहाँ पर end close देखाद गया, वहहाँ पर displacement node and pressure anti node, यहाँ पर प्रेसर गट में बात करेंगे तो pressure anti node बनेगा और displacement नोड बनेगा, यह मैंने जो बना रखा है, वो displacement wave को consider करते हैं, और at the open end आपको पता ही कि displacement anti node बनता है, तो what is the distance lambda by 4 क्योंकि node है, anti-node है dispersion node है, dispersion anti-node है तो lambda by 4, this lambda by 4 will be equal to how much L, तो lambda equal to 4L hence frequency will come out V by 4L this one is the fundamental frequency this one is the first harmonic इसी ये first harmonic, second harmonic कालाता है, ज्यान दिजे, अगले में 3V by 2L is called the third harmonic लेकिन यहाँ पे V by 4L के बाद अगला वनेगा 3V by 4L अगला बनेगा 5B by 4L that means, यहाँ पे first harmonic के बाद third harmonic होगा, third इसको second ने बोलेंगे third harmonic, उसका fifth harmonic उसका seventh harmonic, इस case में exist करेगा, close running pipe के case में तो close running pipe के case में odd harmonic exist करते हैं open organ pipe के case में odd and even harmonic दोनों ही exist करता है ज्यान देने वाले बात यहाँ पे यह है और यहाँ पे भी end correction आएगा end correction होगा B upon 4L plus E क्योंकि एक ही तरफ anti-node थोड़ा आगे जाएगी तो E add करना है effective length L plus E है this L plus E equal to lambda by 4 यहाँ पे end correction को neglect करा गया है जैसे अभी हमने बात करा है, यहाँ भी end correction को value 0.6 R के equal होगी 0.6 times of the radius of this tube यह होगया close round pipe तो यह open organ pipe होगया यह close round pipe होगया, बहुत बहुत important यहाँ भी equal to root of gamma आटीपा M है, velocity of the sound in the, basically हम लोग कहेंगे कि air या gas content in the pipe तो यह दोनों भी basically आपका ultimately related है standing wave के थूँए, तो यह सारी बाते हमने अब तक discuss करी है अगला phenomenon आपना interference है अच्छे, एक बात और मैं बता दूँ आपको एक बात मैं यह बताना चाहता है V by 12, first harmonic, 2 V by 12 second harmonic, 3 V by 12 third harmonic, उसी तरस नहीं आपे 1 by 12 root of T by mu, first harmonic या fundamental harmonic, अगला 2 by 12 root of T by mu is called the second harmonic, अब एक word overtone भी उज़ होता है, overtone का मतलब क्या है समझे बात को, first overtone, second overtone, third overtone first overtone, यहाँ पे आएगा 2 V by 12, first overtone second overtone is 3 V by 12 third overtone 4 V by 12 लेकिन यहाँ पे first overtone 3 V by 4L second overtone 5 V by 4L fifth harmonic, इसका कला हैगा second overtone समझे बात को, यहाँ पे ध्यान देजे यहाँ पे का जाए, first overtone 2 V by 12, second overtone 3B by 2L, but यहाँ पर 1st Overtone 3B by 4L, 2nd Overtone 5B by 4L, यहाँ पर 1st Overtone, 2 by 2L to 2 by 2B, fundamental harmony के अगला वाला, वहाँ से count करना है Overtone के लिए और Overtone में कोई odd even नहीं होता, सारे हो गए 1st, 2nd, 3rd, जो भी है यह पॉइंट है यहाँ पर, तो Overtone वह में इतना ज्यादा discussion नहीं करना है interference का main discussion जो है आपका हमने अलग से जो wave optics में पूरा detail में discuss कर रखा है तो interference के बारे वहाँ पर जाके देखिए और interference के case में क्या होता है वही कि जो उसके लिए conditions यही है कि coherent sources से आने वाली waves जिसका मतलब क्या होता है कि successive maximum minimum आप मतलब dark fringe, bright fringe observe करते हैं यह wave optics में पूरा detail में discussion होगा मैं बस एक बार लिख दिया हूँ और result intensity जो होती है i equal to i1 plus i2 plus 2 root over i1 i2 cos phi होती है 5 is called the phase difference यह point है यहाँ पर तो इस तरीके से हमने सारा super position of waves के बारे में आपके सामने discuss कर दिया है अब इसके बाद हम मैं जो बात करने जा रहा हूँ dopless effect of sound के उपर जिसको मैं problems के थूरू समझाने जा रहा हूँ कि वही कैसे उसको apply करेंगे और उसके concept को यहाँ पर discuss करने जा रहा है तो आप उसके बाद देखे इस lecture के बाद जो dopless effect of sound है और भी कुछ points के अंदर है जो कि यदि होगा तो मैं discuss कर दूँगा बाद में या कुछ सेहर सेशन में अभी मैं ये सारी बातों को आपके सामने रखा हूँ और इसके सासाथ कुछ problems भी यहाँ पर discussion करी जा रही है जो कि उसमें जरूर से आप जाके इसी लेक्चर के अंदर इसी जो वीडियो लेक्चर में कुछ problems भी साथ में रहेंगे ताकि इन सारे concepts को कैसे apply किया जा सकता है उसके बारे में समझाए जा सके आपको तो मेरे खियाँ से सारी बात आपको definitely समझ में आयोगी तो definitely लेक्चर को लाइक कीजिए लोग को हमारे चैनल के बारे बताते लिए जितना जादा बता सकने है ताकि उनको भी हमारे काम से benefit हो सके राइट ओके thank you and thank you very much मेरे प्यारे दोस्तों मेरे प्यारे साथियों हम लोग यहाँ पर बात करने जा रहे हैं आपलस्त इफेक्ट लेओ पर राइट और आपलस्त इफेक्ट से रलेटेड मैं आपको की पॉइंट्स बता रहा हूं एक पर्टिक्लर टाइप अप प्रॉलम्स आते हैं उसका मैं जो की पॉइंट बताना जा रहा हूं से लेटेड क्या वो की कॉंसेट है जिसके पर मैं बात करने जा रहा हूं तो देखिए यहां पर होता क्या है कि सपोज एक ट्रेन आ रही है और आप प्लेट्फॉर्म के बिलकुल प्लेट्फॉर्म पर खड़े हैं आप बड़ेट्फॉर्म पर त्रेट्फॉर्म पर रुकी नहीं वह उतनी स्पीड से आगे बढ़ गई हैं मतला आपको एप्प्रोच कर रहा है वह एक्पर्व एक्रेन की स्पीड ले लेता हैं nut stark VT, train की speed VT ले लिया जाए, और उसी speed से आपको वो जो है, निकल गई, तो उस case में क्या होगा, कि जब वो आपको approach कर रही होगी, तो but and obvious है, कि जितनी whistle की frequency होगी, जो emit कर रहा होगा, basically whistle की frequency होगा, let's say उसकी frequency F note ले ले लेते हैं, तो जब वो आपको approach कर रहा होगा, तो obvious से ब परस यहाँ पर कि वही कि difference of frequency क्या होगा, right, एक ये बात है, अब इसी जो expression आएगा, ये expression आप देखें, कई दफे, ऐसा ही कुछ expression आजाता है, कुछ एक problems का, तो मैं उसी expression को इकठा कर रहा हूँ, कई different types of problems के लिए, तो मैं कहूंगा कि आपको जरूर से बड़े ध्यान से प important है, right, अब देखें आपे, अब suppose मैं यहाँ पर एक, let's say, observer है, ले लेते हैं, यहाँ पर भई की observer ले लेते हैं, और यह observer रेस्ट में है, और यह एक train ले लिजे, vehicle ले लिजे, कुछ भी ले लिजे, और इसकी speed, मैं train की VT ले ले लेते हैं, right, और यह जो whistle, एकी जो frequency है, वो F note ले लेते हैं, अब यह इसको approach कर रहा है, तो approach जब कर रहा होगा, तो क्या frequency यह observer इसको receive करेगा, यह इसको सुनाई देगा, तो हम लोग इस बात को जानते हैं, कि वही की F equal to the F note, V plus minus VU upon V minus plus Vs, यह काफी काफी एक important expression है, जो कि आप जानते ही है, कि यही dopless effect के लिए basically यू velocity of sound, यहाँ पर medium को मैंने rest में रखा हुआ है, जिस medium में dopless effect हो रहा है, तो हम लोग उसको लेकर काम नहीं कर रहे है, V is the velocity of the observer, along the line joining the source to observer, यह point है यहाँ पर, और basically VU उस समय की velocity है, जिस समय वह receive करेगा wave, Vs क्या है, Vs is the velocity of the source, along the line joining source to observer, और जिस समय, उस समय की velocity है, जिस समय वो basically sound wave को emit करता है, यह बहुत important key point है, जो मैंने आपको समझा रहा है, अब यहाँ पर plus minus minus plus का मतलब क्या, आपने समाझा है कि मैंने गलत कर दिया minus plus, यहाँ पर क्या है basically, upper sign and lower sign, observer के लिए upper sign plus का है, lower sign minus का है, source के लिए upper sign minus का है, lower sign plus का है, upper sign कभ यूज होता है, जब basically, यहाँ पे जो है, approach कर रहा हूँ, जब approaching होगी, तो upper sign, दूर जा रहा होगा, तो lower sign, right, यह point समझा आगी बाते, that means, वह एक एक जामपर ले लेता हूँ, जैसे देखिए, यह suppose source है, यह observer है, और source जो है, observer को approach कर रहा है, right, और observe suppose ऐसे जा रहा है, let लेते हैं, right, तो source observer को approach कर रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पर यह हो गया, कि source के लिए मैं use करूँगा upper sign, that means, यहाँ पर v minus vs होगा, वही पर observer दूर जा रहा है, तो observer यही दूर जा रहा है, तो इसके लिए lower sign, और observer का lower sign minus है, तो उस case में यह जो frequency सुनाई इसको देगा, f equal to f not v minus v o upon v plus v minus vs, अब समझ में आ जाए, बताइए source क्या कर रहा, observer को, source यहाँ पर observer को approach कर रहा है, यदि approach करें, तो यहाँ पर अपर sign होगा, और source के लिए upper sign मतलब vs का upper sign क्या है, minus, इसलिए यहाँ पर मैंने लगा है, v minus vs, अब देखिए, observer source के respect में क्या कर रहा है, दूर जा रहा है, यदि observer चु मेरी बात समझ में आ गई बात यहाँ पर, और यह purely doctor's effect of sound के लिए वाला formula applicable है, और यहाँ पर velocity definitely sound wave की जो होनी चाहिए, जो source of observer की जो होनी चाहिए, वो definitely or definitely sound wave की velocity से कम होनी चाहिए, कभी हम लोग यह apply करेंगे, यह point है यहाँ पर, right, मेरी काल सारी बात समझ में आ गई है, अ observer, observer की velocity क्या है भी, observer की velocity 0 के equal है, रेस्ट में है, और यह source की velocity VT ले लेते हैं, चोकि मैंने train ले रखा है, कुछ और ले ले लिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, यह SC कर देता हूँ, मैं VS कर देता हूँ, सबसे अच्छा, VS कर देता हूँ, right, अब बता ही यहाँ पर, यह कित VO तो 0 हो जाएगा यहाँ पर, चोकि यह approach कर रहा है, तो approach करने पर V-VS, यह वाली बात हो गई, अब क्या हुआ कि यह जो source है, वो basically cross कर गया, यह ना समयना है कि इसके साथ ही collide कर जाएगा, बिल्कुल side में है, मतलब जैसे मैं ऐसे हूँ, और बिल्कुल train ऐसे निकल गई है बिल्कुल इस तरह से निकल गई है, यह point है यहाँ पर, मतलब almost मैं यह जूम कर रहा हूँ, कि दोनों एक तरह से एक ही line पर है, source भी and observer भी, almost, right, के बात समयने वाली बात यहाँ पर, अब देखें यहाँ पर, जब यह source निकल जाएगा जी, उतनी velocity से Vs से ही, तब उस case में यह observer कितनी frequency सुनाई देगी, F2, that will be definitely कम सुनाई देगी, यहाँ पर, इस case में तो ज़्यादा सुनाई देगी, but इस case में कम सुनाई देगी, F0, V upon V plus Vs, अब ऐसा क्यों हो गई, V plus Vs क्यों लगा है, चो कि यह दूर जा रहा है, तो दूर जाने पर क्या होगा, lower sign होगा, य अब लोग इन दोनों का difference ले ले लेते हैं, यदि difference लेंगे, delta F, that will be equal to F1 minus F2, ले लेते हैं जी, तो F0 को common ले लिया, V upon V minus Vs, V plus Vs, मेरे ख्याल से सारी बात आपको समझने आ रहे हैं, कोई दिक्कर की बात नहीं होनी चाहिए इसमें, राइट, यह point है यहाँ पर, अब दे V minus divided by V square minus Vs square, basic calculation में कर रहा हूँ, जो कि आप भी कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं यहाँ पे, तो V भी cancel out हो गया, तो finally मेरे पास delta F जो आ गया, 2F0 V into Vs divided by V square minus Vs square, अब ध्यान से सुनिये बात को, यदि V की value generally source की velocity से काफी ज़ादा होती, क्योंकि velocity of sound normally air में 340 meter per second होती ह भी दे रखा हुआ, meter per second हो ले लिजी यहाँ पे, source की velocity यदि कम हो, that means यदि V greater greater than Vs हो, सब्सक्राइब पांच meter per second होती होती है, तो कमी है यह, 340 degree respect में, तो उस case में यहाँ पे, जो है, delta F approximately, क्या करेंगे, Vs square neglect हो जाएगा, V square रहेगा, उपर निचे VB क्या हो गया जी, cancel out, तो delta F हो जाएगा, 2F not Vs divided by V, काफी काफी important यह expression में आपको derive करके दिया हूँ, यह directly यह point को ध्यान में रखिए, बहुत important यह expression है, बहुत दफे यह use होता है, चाहिए कभी यह use हो सकता है, कभी यह use हो सकता है, depend करेगा, कि source की velocity, जो है, sound की velocity के respect में, के respect में कितनी है, तो यह यदि महालो source की velocity आपकी दे रहा कि पचास मीटर पर सेक्ड़ तो नेगलेक्ट नहीं होगा, लेकिन यदि source की velocity पांच मीटर पर सेक्ड़ और दस मीटर पर सेक्ड़ नॉर्मल नेगलेक्ट होई जाता है, most of the problem में, तो यह आप use करेंगे, अब इसका फायदा क्या है, यह फ तो यहां से आजाएगा, और original frequency दे रखा होगा, original frequency बोला 340 hertz है, और velocity of the sound wave भी 340 meter per second है, तो simple सी बात है, source की velocity से आजाएगे 2.5 meter per second, आएगे नहीं आएगे बताएगे, directly इसका यूज कर सकते हैं, अब ऐसा ही expression कई दफे आजाता है, कई सारे prompts में, अब कहां कहां पर आता है वो मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा बात को, अब देखिए अगला, ध्यान दीजेगा, आप सब लोग ध्यान दीजेगा यहां पर, यहीं same type of expression आएगा, सही कई जगा पर, कई problems में आजाता है, ध्यान से देखिए, अब कहां आएगा, जी देखिए आपर, यहानों जो है frequency जो emit कर रहा है यह F note और यह वी F note कर रहा है लेकिन यह tuning fork, velocity vs से approach कर यहीं दूर जा रहा है, समझे बात को, यह tuning fork, इस observer को, velocity vs से approach कर रही है, और यह tuning fork दूर जा रहा है, अगनों यह tuning fork की velocity है, ज्यादा नहीं है, ठिक ठाक है, इतना हो रहा है, जिससे कि यह bit frequency, bit frequency मतलब क्या होगी यहां पे intensity कभी इसको maxima कभी minima regular interval पे सुनाई दे रहा इस observer को, यह point है तो कहेगा वही frequency difference का दे यहां पे bits frequency का दे तो कहेगा bits frequency किसके कोल है बसरते, tuning 4 की velocity काफी जादा नहीं है तो मैं directly यहां पे use कर सकता हूँ बिल्कुल वही problem है, समझे बात को जब यह approach कर रहा होगा, तो इसके पास यह वाली frequency कितना इसको observe करेगा f1 will be equal to f0 into v upon b minus bs, तो कि यह दूर जा रहा है तो इसकी वाली frequency कितना approach करेगा यह कितना सुनाई देगा f0 into v upon b plus bs, जब उसका difference लेंगा तो यही तो आएगा, तिसका बिट frequency, बिट frequency जो हो गया यहाँ पे, that will be delta f, once again it will come out 2 f0 v into v s divided by v square minus v s square समझे बाली बात है, बहुत important point में distance कर रहा हूँ, और यदि मैं delta f की approximate value लिख हूँ, तो it will be called 2 f0 v s upon v, यह लिखा जाएगा, बहुत important problem मैंने आपके साथ distance किया है, बहुत important key points है, जिसको धियान में रखना है तो देखे, फिसला वाला जो problem किया, कि वही की train है, कोई vehicle है आपको approach किया, फिर उसी speed से cross कर गया, तो difference of frequency कितना observe करेंगा, वही वाली बात है तो कि यह वाला result है, दोनों यह मैं हटा देता हूँ, अब अगला एक और तरह का problem जिसमें same result आ जाता है, जिसमें कि same result आ जाता है, धियान दीजें यहाँ पे right, अब देखें यहाँ पे धियान सुनी, एक यह वाल यह वाल हो गया जी, अब क्या हुआ कि यहाँ पे जो है एक observer है यह एक observer है और सपोज यह एक tuning fork ले लीजे या आप कोई vehicle कुछ भी ले लीजे और यह frequency f0 continuously emit कर रहा है और यह vehicle जो है velocity vt से approach कर रहा हो सकता है tuning fork हो जी, हो सकता है आपका basically कोई जो है यहाँ पे vehicle हो कुछ भी हो सकता है, जो continuously frequency f0 emit कर रहा है सामने एक wall है, wall यह stationery है अब इस observer को दो frequencies तुना ही देगा, एक जो यहाँ से direct इसके पास आएगा और एक reflected sound का by the wall एक reflected sound का by the wall यहाँ पे वो दो frequency सुना ही देगा समझे बात को, तो देखिए यहाँ पे जो जब यह दूर जा रहा होगा तो जब यह दूर जा रहा होगा तो जो direct sound इसके पास आएगा उसकी जो frequency होगी, वो कितनी होगी इसकी frequency f1 will be equal to f0 v upon v plus vt होगा यह नहीं होगा, बताएए, चुकि यह दूर जा रहा है तो v o की velocity simply zero हो गई और जो आपकी vt ले रहे या vs, vs ही ले लेता हूँ, मैं source है vs ले लेता हूँ vs ले लेता हूँ, राइट, यहाँ पे तो source की velocity vs है, चुकि यह दूर जा रहा है तो यहाँ पे दूर जाने पे आपको जैसा कि मैंने रिस्ट केया था लेता है कि lower sign उसके इसाब से f0, v upon, v plus vs आगया अब जो यह waves एक direct जो ऐसे करके जो है, जब यह source दूर जा रहा होगा तो उस case में यह waves इधर भी जा रहा होगा तो जब इधर जा रहा होगा, तो उसकी बाली frequency यह सुनाई देगे, अब क्या होगा दूसरा आपकी f0, v upon, v minus vs f0, v upon, v minus vs आजाएगा मेरी बास समझे हैं आपके, अज जब दोनों का difference लेंगे, तो वही वाली result यह आजाएगे अब यह कैसे होगा कि भाई की वाल के क्रेक्स में, v upon, v minus vs आएगा तो अब इस बात को समझे लेते हैं आपके अब क्या होता है कि incident wave के लिए incident wave के लिए कोई भी reflector जो है एक observer का काम करता है और reflected wave के लिए वो reflector basically source का काम करता है key points दियान में रखना है incident wave के लिए एक reflector reflector मतल़ एक वाल हो सकता है mountain हो सकता है, कुछ भी ऐसा ले लिज़े कोई भी mirror हो सकता है तो एक reflector या एक वाल incident wave के लिए किस की तरह काम करता है बताइए एक observer की तरह और reflected sound के लिए वो एक source की तरह काम करता है एक बात कि यहां पर दियान रखनी है अब देखें आपे, अब जो waves इसके उपर incident हो रही है जो waves इसके उपर वाल के पर incident हो रही है तो वाल अभी incident wave के लिए वाल यहां पर काम करेगा observer के लिए तो जब observer के लिए काम करेगा तो इसके frequency कितनी हो जाएगे चुकि यह source इसको approach कर रहा है वाल को तो f note v upon v minus v s होगा या नहीं होगा अब ध्यान से सुनिए बात को यहां पर reflected wave के frequency यही वाली होगी f note v upon v minus v s चुकि यहां पर reflected sonic के लिए वाल एक source का काम कर रहा है अवाल जो source वो रेस्ट में है यह observer भी रेस्ट में है तो यही frequencies को सुनाई देगा यही वाली frequencies को सुनाई देगा f note v upon v minus v s इस सुनाई देगा यह वाली frequencies है, यहाँ पर यह observer बूफ कर रहा हो तो तब हो सकता था, different होता, लेकिन reflected, जब reflect कर रहा है, तो reflected वह की frequency होगी, f naught, v upon v minus v s, यह हो गई आपकी, अब देखें आपर, जब reflected sound के लिए wall किसकी तरह काम कर रहा है, source की तरह, observer भी यहाँ पर rest में है, तो observer भी रेस्ट में है, wall भी चुकी रेस्ट में है, तो यह जो source की frequency, f naught, v upon v minus v s, वही तो यह observer रिसीव करेगा, जब यह रिसीव करेगा, तो कितनी frequency रिसीव कर रहा है, reflected by the wall, तो that will be equal to this one, f2, अब जब दोनों का difference लेंगे, delta f, तो यही तो result फिर से है, तो delta f कितना हो जो कि approximately आप फिर से लिख सकते है, 2 f naught, v s by v, by taking v greater greater than v s, right, तो इस तरह से तीन different problems, बड़ सब के ultimate result एक ही जैसे है, है यानि यह बताईए, तो यही यहाँ पे key points है, important points है, जिसको आपको धियान में रखना है, बहुत-बहुत important discussion हुई है, तो आपको जरूर-जरूर से यहाँ यहाँ पे धियान में रखें, इन सारी बातों को, right, तो मैंने यहाँ पे जो discussion किया है, वो dropless defects related, जो particular problem, तीन particular problem, but ultimately तीनों के result, एक ही जैसे, पहला क्या था, आप रेस्ट में है, और एक train, एक vehicle, car, I, और speed v से आ रही है, cross कर गए आपको, right, अब हम लोग रिजूम कर रहे है कि आप और जो car है, almost same line पे, almost, एक ही line पे रहे हैंगे, तो भी धक्का मार के निकल जाएगा, तो मैं एजूम कर रहा हूँ कि almost same line पे, तो क्या हुआ जी, इससे, अब almost same line का ही purpose है यहाँ पे, कि जमसन इसलिए लिया गया है, तो कि हमने concept distance किया हुआ है, Vs is the velocity of the source along the line joining source to observer, तो मैं यदि same line पे लेता हूँ, तो वो basically component लेने की यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए मैं यह बात कर रहा हूँ, तो एक तो यह हो गया, जिसमें delta F जो आया, तो आते हुए आप ज्यादा frequency receive करेंगे, जा रहा है वेहिकल, तो कम frequency receive करेंगे, उसका difference, उसका difference यही आया, पहला तरह कर यह problem, अब दूसरा कौन सा problem था, दूसरा यह problem था, वह यह, एक observer है, दो आपका vehicle हो जाए, दो आपका tuning fork हो जाए, दोनों same frequency emit कर रहे है, एक observer को approach कर रहा है, दूसरा वाला approach दूर जा रहा है, तो उस case में bits frequency कितनी होगी, एक यह बात है, इस case में, यह observer को कितना bits frequency सुनाई देगा, तो तीनों problem एक तरह से एक ही जैसे है, तो बहुत-बहुत important discussion यहां पे होई है, related to the dopless effect, key points है, shortcut है, जिसको धियान में रखना है, तो बहुत important discussion होई है, तो जरूर से आप इन सारी बातों को धियान में रखे है, और हमने साथ मे आपको डॉक्टर से फेक्ट का application भी शिखा दिया कि कैसे इसको यहां पे apply किया जाएगा, तो मेरे ख्याल से सारी बाते समझ में आई होगी, तो जो मैं कहता ही रहता हूंगी, lecture को like कीजिए, लोगों को हमारी channel के बारे में बताएए, जितना ज़्यादा बता सकनें, ताकि ह हमारा काम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंश सके, right, okay, thank you and thank you very much, मिलते हैं अगले सेस्न में कुछ नए concepts और नए problems के पर work out करेंगे. इसके मैं questions को discuss करना हूं, यहाँ पर जो मैं discuss करने जा रहा हूं, यह आपका chapter है sound waves और page number 357, इसमें यह काफी अच्छा problem है, problem number 86, यह problem आपका जो topics related हो, Doppler's effects ती related है, और इसके concepts को आपको पहले से पता होना चाहिए, तभी जाकर करके आप इस problem को समझ पाएंगे, देखें यहाँ पर problem क्या है, मैं पहले से यहाँ पर फीदर बना रखाऊं, यहाँ पर एक source है, जो की 22 meter per second से along the y-axis move कर रहा है, और एक observer है, जो की 660 meter comma 0 पर situated है, source 4000 hertz की frequency emit कर रहा है, तो हमारा problem यहाँ पर यह है, कि जिस समें source origin से cross कर रहा होगा, that means इस point से cross कर रहा होगा, उ source moment पर इस observer को कितनी frequency सुनाई देगी, यह problem काफी technical problem है, technical इसलिए हो जाता है, कि हमारे कुछ dopless effect का complete concepts जो है, वो क्या है, उसके उपर based है, dopless effect यह कहता है, कि whenever there is a relative motion between the source and observer, along the line joining source to observer, यह technical है, point यहाँ पर देखें, along the line joining source to observer, तो यह काफी technical है, यह काफी technical है, तो मैं फिर से एक पर repeat कर रहा हूँ, whenever there is a relative motion between the source and observer, along the line joining source to observer, then the frequency emitted by the source and the frequency observed by the observer will be different, कि यह लोग यह सोचते हैं, कि relative motion होना जरूई है, but relative motion along the line joining the source and observer होना चाहिए, right, तो अब आप गलती यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इस concept को लेकर के, कि यह सोचा जासा है, जिस समय सोर्स, origin से क्रॉस कर रहा होगा, तो उस समय इसकी velocity along the y-axis है, observer rest में है, तो हमारा statement की यह डॉक्टर से फिक्ट काता है, कि whenever there is a relative motion between the source and observer, along the line joining source to observer, तो हो क्या रहा है, कि along the line joining source to observer, जो की x-axis है, उस समय उसके लॉग कोई भी relative motion नहीं है, यदि उसके लॉग कोई भी relative motion नहीं है, इन जेनरल लोग यह सोच सकते हैं, कि इसका मतलब जो observer उस समय जो frequency यह receive कर रहा होगा, या सुन रहा होगा, वो 4,000 Hz होगा, तो यह एक गलक सोच हो सकती है, इसलिए problem काफी काफी important हो जाता है, point यहाँ पर क्या है, कि observer जो है, कौन सी frequency सुन रहा है, क्या वो frequency सुन रहा है, जिस में source origin से cross कर रहा था, नहीं, source जिस समय origin से cross कर रहा था, वो wave तो उसके पास कुछ दिर के बाद आएगा, जिसकी frequency उसे 4000 Hz कुछ दिर के बाद सुनाई देगी, यहाँ पर point क्या है, statement यह problem का कर रहा है, कि जिस समय source origin से cross कर रहा है, उस समय observer को कितनी frequency सुनाई दे रही है, तो source जिस समय origin से cross कर रहा होगा, उस समय जो frequency observer receive कर रहा होगा, वो वाली frequency या वो वाली wave तो पहले ही emit हो चुक जो observer को क्या कर रहा है, अप्रोच कर रहा है, और approach किसके लों कर रहा है, along the line joining the source and observer, मत्तलि इस line के लोग, अब्रोच कर रहा होता है, along the line joining the source to observer, तो उस समय जो frequency observer को सुनाई देती है, वो original frequency या frequency emitted by the source से ज़्यादा होती है, तो observer को जो frequency सुनाई देगी, वो definitely 4.0 Hz से ज़्या से मैं इस प्रावल्म को डिरेक्टी एक रिजल्ट से सॉल्व कर सकता हूं और रिजल्ट क्या है वो रिजल्ट हम दो डेराइब भी कर सकते हैं और काफी इंट्रेस्टिंग रिजल्ट है रिजल्ट क्या है रिजल्ट यहां पही है कि f equal to fnote 1 upon 1 minus x square राइट और x यहां पहे क् यह यहां पर है तो x की value कैसे निकलेगी velocity of the sound wave जो है वो दे रखिए आपकी 330 meter per second velocity of the source दे रखिए 22 meter per second तो x की value जब निकालेंगे तो x will come out 22 divided by 330 जब यह calculate करेंगे तो it will come out 1 by 15 अग इस x की वेली यहां पर 1 by 15 प्लेस कर दीज़े और fnote की वेली 4 coin hertz प्लेस कर दीज़े तो f की जो approximate value आएगी calculate करने के बाद वो आएगी 4018 hertz जो की answer में दे रखा है यह approximate value आएगी तो हम लोग इस result क directly use करके इस problem को solve कर सकते हैं और काफी जल्दी solve हो जाएगा अब point यहां पर आता है कि result आया कैसे और यह काफी काफी interesting result है यह आपका observer है जो की x axis पे situated है और एक source जो है along the y axis move कर रहा है और यह source continuously frequency f not emit कर रहा है अब यहां पर क्या कहा जा रहा है कि जिस समय source origin से cross कर रहा होगा उस समय observer को कितनी frequency सुनाई देगी problem यहाँ पर यह है source origin से cross कर रहा होगा उस समय वो frequency observer सुनेगा जो की source ने कुछ दिर पहले emit कर दिया है तो जिस समय यह wave emit करा गया होगा उस समय source कुछ दूर पहले होगा source ने एक wave emit इस जगह पर करी होगा वो wave यहां से चलना सुरू करा और यह observer के पास यहां तक पहुंचा होगा वो sound wave जितने देर में source से observer तक गया है उतने ही देर में यह source जो है इस point से origin तक पहुंचा है कि suppose मैं वो frequency f not ले लेता हूँ जो source ने इस जगह पर emit किया है अब वो observer को कितना सुनाई देगा हम लोग कैसे लिखेंगे तो हम लोग य f will be equal to, यह frequency received by the observer, f not is the frequency emitted by the source, v is the velocity of the sound wave in the medium, in air हो गया, vs is the velocity of the source, यह है along the line joining the source to observer, right, तो मैं इसको vs dash से denote कर देपा हूँ, ज्यान दीजें यहां पर, मैं इसको vs dash से इसले बोड़ा हूँ, vs dash is the velocity of the source along the line joining the source to observer, right, तो vs dash के value क्या होगी, सपोज मैं यह angle theta ले लेता हूँ, और velocity along the y axis, जो source के vs है, तो source और observer के along the line है, उसके along the velocity vs dash होगी, और यह vs dash के value कितने कहीं को हो जाएगी, vs cos theta, right, अब point किया है कि vs सो दे रखा है problem में, but cos theta नहीं दे रखा है, अब हमारा main purpose है, यहां पर cos theta की value ही calculate करना, अब cos theta की value निकाल लेते हैं, यह observer origin से distance l पर ले लेता है, और जिस समय source ने wave को emit करा होगा, वो origin से distance y पर है, तो cos theta की value कि तो है जाएगी, cos theta will be equal to, इस triangle से देखिए, cos theta will be equal to y divided by root over l square plus y square, अब देख चाम दो यह कैसे calculate कर सकते है, sound wave source ने इस जगह पर emit करा है, तो sound wave यदि इस जगह पर इस ने emit करा है, तो sound wave को ओ तक पहुँचने में, जो time लगेगा, उतने ही देर में, यह आपका source जो है origin तक पहुचा है, y is the distance traveled by the source and it is moving with the constant velocity v s, the time in which the source will cover this distance will be equal to y by v s. During the same time, sound wave is moving from s to o, right, from this point to this point, right, with the velocity of sound wave in v, with the velocity v, hence, this distance, root over l square plus y square, divided by velocity of the sound wave, this is the time during which the wave will move from s to o, right, अग दोनों time को हमने क्या कर लिया है, हाँ पर equal कर लिया, अभी इस expression को बहुत दियान से देखिए, cost ठीक विले हमने निकाल रहे, y upon root over l square plus y square, इस चीज़ को आप यहाँ ले आई है, और vs यहाँ ले जाई है, तो y upon root over l square plus y square किसके को आजाएगा, vs by b के, बहुत असान सी बात है, right, तो y upon root over l square plus y square आगया, यहाँ थे vs upon b, तो cost ठीक विले किसके को आजाएगी, vs divided by b, अब हम दो क्या करते है, इस cost ठीक विले यहाँ पर place कर देते हैं, जब place कर देंगे, तो y will get vs dash will be equal to vs square divided by b, और वो value फिर मैं यहाँ पर vs dash के जगवाँ प्लेस कर दूँगा, और simplify करूँगा, you will get the result, मैं assume कर लेता हूं कि x equal to vs divided by b, यह दे रखा है problem मैं, अब देखे रहां से, x equal to vs by b है, तो vs की जगवाँ मैं place कर सकता है, x into v, तो यहाँ पर मैं x into v डाल देता हूं, जब मैं यहाँ पर x into v place करूँगा, तो vs dash will come out x square into v, अब इस vs dash की value मैं x square into v यहाँ पर डाल देता हूं, जब मैं यह place कर दूँगा, तो simplify करूँगा, तो उपर नीचे से numerator, denominator और इसे v cancel out हो जाएगा, उससे हमारे पास f की value आ जाएगी, जब इसकी value यहाँ पर place कर दीजेगा आप लोग, तो हमारे पास आ जाएगा, v upon v minus x square into v into f node, that will be equal to f, अब उपर नीचे numerator, denominator से v cancel out कर देता है, जब मुसको cancel out कर देंगे, तो f की value आ जाएगी, कौँसी? f will be equal to f node 1 upon 1 minus x square, यह आपका result आ जाएगा, और इसी result को हमने use क्या था, आपका उस problem है, जो hc बर्मा का था, तो यह वाला आपका result आएगा, finally, f equal to f node divided by 1 minus x square, और x की value किसके क्यावल है, v s, velocity of the source divided by velocity of the sound wave, यह result तभी valid है, जब कि velocity of the source जो होनी चाहिए, तो velocity of the sound wave से कमानी चाहिए, यह problem को distance करने जा रहे हैं, और यह problem जो है, आपका wave motion and waves on the string, और यह problem number आपका 48 है, already मैंने यहापर देखेंगे, आपकी figure हमने बना रखा है, तो मैं problem एक बार पढ़ देता हूँ, देखें, problem क्या है यहाँ पर, यह problem यहाँ पर कर रहा है, कि यह एक uniform horizontal rod है, जिसकी length 40 cm है, right, mass इसकी 1.2 kg हो आप देख रहे हैं, और यह दो identical string के थो इसको support कर दिया गया, एक यह string है, और एक यह string है, अब इसके बाद कहा जा रहा है कि एक mass 4.8 kg को हमें place करना है, on this rod from the left end, suppose यह distance मैं assume कर लेता हूँ, x है, जहाँ पर हमने place किया है, इस particle को 4.8 kg mass के particle को, और place ऐसे करना है, जिससे कि same tuning fork, यहाँ पर excite करेगा wire on the left in the fundamental vibration, और on the right in its first overtone, यह problem कहा जा रहा है, problem को हम लोग solve कैसे करेंगे, यह हमें देखना है, तो इस problem को यह हम लोग solve करना चाहते हैं, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, rod plus particle का free body diagram बना लेते हैं, हम लोग ले लेते हैं कि इस string में tension T1 है, left string में tension T1 है, right string में tension T2 है, अब हम लोग यहाँ पे इस rod का plus particle का एक साथ free body diagram बना लेते हैं, तभी जाकर कि हम लोग X की value calculate कर पाएंगे, और यह X क्या है, X यहाँ पे इस particle की position from the left hand, यह पूरी complete free body diagram होएगी, यहाँ पे 48 newton क्या है, 48 newton इस particle की जो weight है, जो vertical downward लग रही है, 12 newton इस rod की weight है, जो vertical downward लगेगी और 12 newton को हम लोग rod के center of gravity लगाएंगे, चुकि rod uniform है, तो center of gravity, center of mass will remain at the same position, अब मेरे कोई इस X की value निकाल लिए है, तो हम दो क्या करेंगे, इस point के बद टॉर्क निकाल लेते हैं, यदि मैं इस point के बद टॉर्क निकाल लेता हूं, पूर्स टॉर्क के equation से मैं यह X निकाल सकता हूं, यहाँ पे net torque जो इस system पे लगेगा, किसी भी point के about यह देखा जाए, तो जीरो के एककल होगा, तो मैं यहाँ पे net torque ले लेता हूं, और this net torque about this point will be equal to zero, यह concept हम लोग लगाते हैं, जैसा कि मैं पता है कि torque होती है, तो R x F, तो उसी के basis पे हम लोग torque यहाँ पे निकालेंगे, यह दि मैं इस point के about torque लेता हूं, तो definitely 12 newton का torque कितना हो जाएगा, जीरो के एककल हो जाएगा, क्योंकि आप जिस point के about torque ले रहे हैं, उसी point से यहाँ पे यह force पास कर रहा है, यह उसी point पे लगा हुआ है, अब देखें, T1 का torque, मताईए T1 का torque इतना होगा, T1 का torque होगा T1 into this perpendicular distance, that is 20 cm, right, T1 into 20 cm, ऐसा क्योंकि रोड की total length 40 cm है, तो यह वाले length कितनी होगी 20 cm होगी, तो T1 into 20 cm, तो T1 का torque होगा T1 into 20 cm in the clockwise sense, अब देखें, T2 का torque, T2 का torque जो होगा, वो आपका anticlockwise sense होगा, और यह आपका जो होगा T2 का torque, that will be T2 into 20 cm, right, अब 48 N का torque, 48 N का torque होगा, that will be 48 into this perpendicular distance, and this perpendicular distance होगी 20 minus X, क्योंकि यह वाले distance X है, यह 20 है, तो this perpendicular distance is 20 minus X, तो that's why 48 N का torque कितना होगी, 48 into 20 minus X in anticlockwise sense, इस point के बाद anticlockwise sense होगा, right, तो T1 का torque clockwise sense होगा, 48 N का torque anticlockwise sense होगा, T2 का torque ही आपका anticlockwise sense होगा, तो हम लोग net torque को 0 यह दिक कर रहे हैं, तो जो clockwise sense का torque है, जो anticlockwise sense का torque होगा, इस दुस्रे को क्या करेगा, बादिन्स करेगा, तो मैं T1 के torque को लेकूँगा, T1 into 20, that will be equal to T2 into 20 plus 48 into 20 minus X, यह आपका equation 1 बनेगा, using the concept of torque, right, यह एक equation हमें बनाया, using the concept of torque, यह भी centimeter में, यह भी centimeter में, और यह भी centimeter में, यह भी centimeter में, तो यह भी centimeter में, तो यह आप X निकालना चाहते हैं, तो अब हमारी जरूरत है T1 and T2 की, net force will be 0, तो T1 plus T2 will be equal to how much, 60 newton, तो अगला equation हमाई पास आगया, T1 plus T2 will be equal to 60 newton, लेकिन अभी भी हमें X निकालना है, तो अभी भी एक और equation की जरूरत पड़ेगी, तो एक और equation कैसे आएगा, अब वो concept हम लोगा लगाएंगे, यह concept of standing wave, जिसके थूरू हम लोग T1 and T2 को relate कर सकते हैं, अब ध्यान दिजी यहां पे, अब देखिए यहां पे, हमारा purpose है T1 and T2 को relate करना, आपको जैसा कि प्रॉलम हमें दे रखा है, यह वाला wire और यह वाला wire दोनों को same tuning fork से excite करी गई है, इसका दोनों में जो standing wave की, जो frequency हार्मोनिक, इसकी frequency, इसकी frequency अलग लग लिखेंगे, आप दोनों को आपस में equal कर देगे, इसकी frequency कितनी होगे, चुकि इस तिम में टेंशन T1 है, तो हम लोग इसकी frequency जो लिखेंगे 1 upon 2L root over T1 by mu, चुकि यह fundamental mode में है, इसलिए यह वाला जो है, आपका second harmonic में है, मतलब फस्ट इसकी frequency को लिखी जाएगी, वो लिखी जाएगी 2 upon 2L root over T2 divided by mu, दोनों आपस में equal होंगे, दोनों frequency आपस में equal होंगे, इससे हमारे को T1 आ T2 का relation हो जाएगा, जो हमने लिखा हुआ है, यह एकॉर्डिंग तो the concept of standing wave लिखा हुआ है, यह वाली जो standing wave की frequency develop हो रही है, वो आप इसकी left wire में हो रही है, और यह आपकी right wire में हो रही है, चुकि हम लोग जो tuning fork जिसे हम लोग दोनों wire को excite कर रहे है, वो identical है, तो यह frequency भी आपस में identical होगी, लिंथ दोनों string की equal होगी, क्योंकि identical wires है, चुकि identical wires होनी के वाईज से mu भी आपस में क्या होगी, मास्क परिंट length व हमारे पास एक यह equation हो गया, एक यह equation हो गया, और एक यह equation हो गया, तीन हमारे पास equation ना तीन वेरियेबल है, तो तीनों को हम लोग बड़े असानी से find out कर सकते हैं, बले आप इन दोनों को solve कर लेजे, इन दोनों को solve करके आपको T1 और T2 के value आ जाएगी, T1 equal to 4 T2 है, यहाँ चाहिए, तो T1 आगे आपका 48 N और T2 आगे आपका 12 N, तो T1 आगे 48 N और T2 आगे 12 N, अब यह दोनों value इस equation में place कर दी, जब इस equation में place करेंगे, simplify करेंगे तो you will get the value of x, तो T1 की जगह पे आप प्लेस कीजिए 48, T2 की जगह पे आप प्लेस कीजिए 12 newton और इसको simplify कीजिए, then you will get the value of x, right, तो अब हम लोग यहां पे T1 और T2 को यहां पे प्लेस करने जा रहे हैं, तो हमारे पास यह equation आ गया है, और यही equation हमारा काम का है, इस equation को जब आ करना बहुत असान है, तो इस 12 into 20 को मैं इस साइड ले आता हूं, लाने के बाद देखिए, यहां जाएगा 48 into 20 minus 12 into 20, that will be equal to 48 into 20 minus x, आपको ध्यान में रखना है, यह सारे centimeter में, 20 centimeter तो हमारे को डाइकर एक सेंटीमेटर मिलेगी, तो solve करेंगे, तो it will come out 36 into 20, 20, 20 common ले लेते हैं, 20 common लेने के, 48 minus 12, that will come out 36, so 36 into 20, that will be equal to 48 into 20 minus x, right, बहुत इसको आप smart way में solve करें, right, यह नहीं के multiply करें, 36 of 48, 12 से दोनों साइड, divide कर दीजे, so it will come out 3, right, it will come out 4, तो यह आपको आगया, 3 into 20 will be equal to 4 into 20 minus x, इसको solve करें, 3 into 20 is 60, this one is 80 minus 4 x, so 60 equal to 80 minus 4 x, right, अब इसके बाद देखें, इसको solve कीजेगा, तो आपको बड़े असानी से, 4 x will come out how much, 20, and hence x will come out 5 cm, so by solving this, you can get the value of x equal to 5 cm, hence x will come out 5 cm, मतलब हो गया, जब इस पार्टिकल को left end से 5 cm पर रखेंगे, तो left वाले wire में fundamental harmonic develop होगा, right वाले wire में आपका first over tune या second harmonic develop होगा, by using the same tuning fork, इस तरीके से हमने इस problem को solve किया, आप हमारे चैनल को subscribe करें, हमारे videos को like करें, इससे हमारे को motivation मिलती है, और साथ में आप दूसरों को हमारे काम के बारे में बताईए, और इससे क्या होगा, कि उनको भी हमारे काम से मदद मिलेगा, उनकी पढ़ाई में मदद मिलेगा, right, thank you and thank you very much. मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे साथियों, हम लोग यहाँ पर बात करने जा रहे हैं, important problems, जो आपके waves के हैं, right, उस तरह के हैं, ताकि आप यह समझ पाएंगे कि कैसे previous year के questions हैं, वो आपको समझ में आएगा, right, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, discussion करना, waves related, problem के ओपर one by one करके करते हैं, discussion, अब उसके पहले मैं, जैसा कि कई बार बोलता ही रहता हूं कि आपको जरूर से चैनल को subscribe करना चाहिए, लोगों को हमारे चैनल के बारे में बताते रहना चाहिए, हमारे work के बारे में बताते रहना चाहिए, ताकि उनको भी हमारे काम से benefit मिल सके, अब फटा-फट प्रॉल्म के ओपर discussion, तो कहा गया कि एक granite rod है, हमारे पास एक granite rod है, और ये granite rod का कहा गया कि वही की length 60 cm है, और clamp कर गई है at the middle point, middle point पर clamp कर दी गई है, जिस point पर clamp करते हैं, वहाँ पर definitely वो point displacement node का काम करता है, ये बात आपको पता होना चाहिए, क्योंकि वो point displaced होई नहीं सकता है, वो point move करी नहीं सकता है, तो इसका अंदर middle point पर definitely node बन रहा है, इस set into longitudinal vibration, longitudinal vibration उसमें set कर दी गई है, इसका तो उस rod के ओपर actually जो है, stationary longitudinal wave से develop हुआ है, ये point है यहाँ पर, तो मैं क्या करता हूँ कि rod बना लिया जाए बही, तो rod मैं बना लेता हूँ, देखें, यहाँ L है, total length इसकी L है, और L के विलिए यहाँ पर 60 cm लास्ट में place कर देगे, अब कहा गया कि इस rod की density हमें दे रखी है, यह density रो दे रखा है, यह हैं स्मॉडलोस और elasticity दे रखी है, करें fundamental frequency of long channel vibration बताएए, fundamental frequency क्या हो सकती है, fundamental frequency का मतलब minimum possible case क्या बन सकता है, vibration का उसके उपर बात क अब minimum possibility का मतलब यहाँ पर क्या है, चुकि यहाँ पर जो point fix है, वो point पर हमेसा node बनता है, और जो point free to move होता है, वहाँ पर anti-node बनता है, तो minimum possibility के case में क्या रहेगा, कि यहाँ पर displacement node बनेगा, यहाँ पर displacement anti-node बनेगा, यहाँ पर displacement anti-node बनेगा, तो right, तो यह कुछ ऐसा vibration ह समझें यहाँ पर जब इसको vibration देखेंगा आप इसका तो यह vibration कुछ ऐसा होगा राइट यह point है यहाँ पर और length of the road चुकि L यहाँ पर L by 2 हो जाएगा तो समझे बात को यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक कि distance कितनी होती यदि wavelength lambda हो तो यदि wavelength यहाँ पर lambda होगा तो definitely यहाँ से यह मैं L by 2 ले रहाँ क्योंकि half of the length यदि total आप लेते हैं तो this one is L और यदि L लेंगे तो L will be equal to lambda by 2 एक ही बात है कोई दिक्कत की बात नहीं है तो यहाँ से मेरे पास lambda की value आ जाएगी और this lambda will come out simple सी बात है 2L तो wavelength आ गया हमारे पास अब wavelength आ गया तो frequency निकाल नहीं तो frequency क्या होत it will be equal to 1 upon 2L root over y divided by rho बस हो गया बात कतम हो गई अब length की वहली यहाँ पर कितना प्लेस करेंगे 60 cm यह 60 cm है मैं एक बार फिर भी चेक कर लेता हूं जहांसे question in fact यह previous year के questions related ही है यह 60 cm है यह 60 cm यह M नहीं आपर 60 cm है तो L के वहली यहाँ पर 0.6 meter प्लेस कर देते हैं तो 1 upon 2 into 0.6 meter root over y, y के वहली हो गए यह आपकी 9.27, 9.27 into 1010 divided by 2.7 into 1003 और इसको simplify कीगे and get the result यदि आप इसको simplify करेंगे तो what you will get यह आपका 5 kilohertz एक जकली आंसर आजाएगा आपका 5 kilohertz आजाएगा जब इसको simplify कीजेगा तो you will get basically 5 kilohertz that means the correct answer will be simple सी बात है A, right यह simplification आप खुद अपने आप कर लीजे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, simplification तो आप खुद करी सकते हैं, तो जब आप करेंगे तो आपके पास 5 kilohertz जाएगा, this is the fundamental frequency, अब यदि extended करें इस problem को और extend करें, यह कौन-कौन सी frequency इसमें और possible frequency क्या-क्या हो सकती है developed, तो कई सारी frequency यहाँ पे developed हो सकती है, यसे कोई दिक्कत की बात नहीं है, right, यह point है यहाँ पे, तो इस तरह से मैंने आपके सामने यह problem को discuss करा है, मेरे खिया से सारी बात आप हम यहाँ पे का जा रहा है वही, कि एक uniform string है, एक uniform string है, जिसकी length 20 meter है, right, 20 meter का uniform length L ले लेता हूं है, L के विले बाद में 20 meter place कर देंगे, इस suspended form में rigid support तो, rigid support से यहाँ पे support से इस uniform string को basically हमने यहाँ पे suspend कर दिया गया, अब एक pulse generate कर दी गया, नीचे एक pulse generate कर दी गया, यहाँ पे एक pulse generate करी गई है, और यह pulse upward travel कर रहा है, right, तो कहा कि कितने देर में दुसरे end पे यह पहुंच जाएगा, तो this one is a direct problem related with the concept of waves on the string, right, जो कि हमने distance करा हुआ है, transverse wave on the string, जिसके velocity कितनी होते है, रूपर T by mu होती है, तो आपको पता है कि velocity of the wave on the string, जो कि transverse wave है, that will जिए रू हां से यहां तक कितना यह time लेगा, जाने में यह pulse, तो हमें सब से पहले velocity की requirement होगी, अब velocity कैसे निकलेगा, वो देखते है, mu is called the mass per unit length, देखिए अब धियान से सुनिए, tension T निकालेंगे, तो tension T के लिए हम दो क्या करेंगे, इस जगा पर tension देख लेते हैं, इस पार्ट की abd बना लेते हैं, इस पार्ट की abd बनाते है, tension T, नीचे weight, mu xg, चुकि uniform rope है, तो uniform rope के case में, mass print length will be taken है, इस constant, और यह length मैं x ले लिया हो, तो mu xg, अब यहां पर यह value प्लेस करेंगे, तो tension T equal to mu xg, जब इसको प्लेस करेंगे, तो mu mu cancel out हो जाएगा, रुट पर xg आ जाएगा, बहुत असान है, mu के विली, tension T के विली, mu xg, प्लेस करेंगे, यहां पर mu mu cancel out हो जाएगा, velocity of the transverse wave, will be equal to, यह velocity of this pulse, at this point, which is at the distance x from the lower end, is given by root over xg, बहुत important result है, यह, बहुत important point यहां पर आएगा, इसका होता है, यह basically velocity of the pulse, जो इस case में, इस case की बात करेंगे, यहां पर इस बात पर नहीं depend कर रहा है, कि mass print length क्या है, इस बात नहीं depend कर रहा है, कि इस की जो है, यह rope किस material का बना हुआ है, इस बात नहीं depend कर रहा है, कि इस rope के cross sectional area क्या है, यदि uniform rope हो, और ऐसे suspend कर दिया जाए, तो velocity of the pulse, at the distance x from the lower end, depends only on x, यह point root over xg पर dependent है, ना तो यह, आपका material पर dependent है, नहीं cross section area of the rope पर depend कर रहा है, that means copper होगा, यह aluminium होगा, दोनों case में, जो है, same velocity होगी, at the distance x from the lower end, right, तो velocity of the pulse आ गया, यदि velocity of the pulse आ जाएगा, तो क्या basically कितना time लेगा, तो निकालना असान है, चुकि यहाँ पर velocity of the pulse variable है, इसने हमें integrate करना पड़ेगा, कई लोग गलतीस में कर देता है, l equal to vt से लगा देंगे, right, l equal to vt distance equal to speed into time, वो गलत होगा, क्योंकि यहाँ पर speed basically constant नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको root over xg को लिखेंगे dx by dt, बहुत important point है, और इसे अब integrate कर दिया जाएगा, आप इंटेग्रेट करेंगे, तो dx by root x, right, equal to root g dt, अब इसे आप integrate कर दिया, 0 से लेके t तक, 0 से लेके l तक, ऐसे integrate कर देंगे, जैसे हमारे को total time मिल जाएगा, कि कितना देर लगेगा, यहाँ पर, right, तो अब करतें यहाँ पर, root x, 1 by root x का integration, समझे बात को x ratio दिपाओ, minus 1 by 2 plus 1, divided minus 1 by 2 plus 1, 0 से लेके l तक, equal to root g into t, dt का integration t आजाएगा, right, यह सम on root x का integration आपको पता ही होगा, कि कैसे करतें, तो वही integrate कर दिया गया है, minus 1 plus 1, will give half, उपर जाएगा, 2 बन जाएगा, तो 2 root over x आजाएगा, यह, right, और 0 से l तक integrate करेंगे, तो 2 root over l आजाएगा, तो that मिजब इसको आप करेंगे, तो t will come out, 2 root over l by g, बहुत, बहुत important है, यह point, इ इस पल्स को यहां से यहां तक जाने में, जो time लएगा, that will equal to 2 root over l by g, 2 root over l by g, यह time लगेगा, पल्स को जाने में, पल्स को जाने में, जो time लएगा, 2 root over l by g, अब इस result को आप एक तरह से याद भी रख सकते हैं, right, यह point है यहां पे, अब बताई, यहां पे, l के वल्यों कित kind के अंदर जो है, यह pulse जो है, एक end से दूसरे end को travel कर लेगा, इस तरीके से मैंने आपके सामने इस दो problem को discuss करा है, दोनों ही problem, in fact, मैं कहूंगो कि जे email में आयोए problem है, इस तरह के आते रहते हैं, right, और काफी-काफी important problem है, जिसके उपर मैंने आपके साथ discuss किया है, जो waves से related है, बरते हैं आगे और कुछ और problem के उपर discussion करते है, right, तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे साथियों, हम लोगों का discussion चल रहा था, वेपस के उपर, right, और उसे discussion को continue करते हैं, और अगले कुछ problems के उपर discussion करते हैं, यह सारे problems काफी-काफी important है, आपके entrance के point of view से, तो जर water से fill कर दिया गया है, तो मैं एक glass tube ले लेता हूँ, यह glass tube आपका, और इसकी length यहाँ पे 1 meter है, और completely fill कर दी गया है, let's say यह पूरा का पूरा यह आपका है, और 1 meter का tube है, तो 1 meter है, तो length L ले लेते हैं, और L के विलिए आपकी यहाँ पे 1 meter के equal है, या 100 cm ले सकते हैं, अब कह गया, कि नीचे वही एक आपका क्या है, कि पानी drain out हो रहा है, the water can be drained out slowly at bottom of the tube, और अबेसे बाते नीचे छेद होगा, तो उसे धिरी-दरे करके water नीचे जा रही है, तो water नीचे जाएगी, तो level अबेसे बाते बाते का level क्या करेगा, यहाँ पे change करेगा, एक vibrating tuning fork ले रिजे, यह off frequency 500 hertz, तो frequency एक vibrating tuning fork है, जो कि इसके पास मिलाया गया, इसकी frequency आपकी 500 hertz है, और इसको इसके just उपर रखा गया, तो होता क्या है, तो यह basically यहाँ पे, क्या है कि जब पानी drain out होगा, तो situation ऐसी कुछ बन जाएगी, धियान दीजी यहाँ पे, situation कुछ ऐसी बन जाएगी, किसी बक्त पे, यहाँ पे पानी drain out हो रहा है, तो कुछ ऐसा बन जाएगा, यह एक तरह से air column है, समझे बात को, यह air column है, जिसके मैं length यहाँ पे small air ले ले लेता हूँ, यह एक तरह से air column, यहाँ पे closed organ pipe की तरह काम कर रहा है, जिसके अंदर वही frequency produce होगी, जो कि इस vibrating tuning fork की है, that means, इसके अंदर जो frequency produce हो रही है, that frequency of the, जो यह close drawing pipe बनाना, तो इसके अंदर जो frequency of vibration है, वो 500 hertz के equal है, वही frequency जो कि आपकी यहाँ पे vibrating tuning fork की है, क्योंकि वही basically इसके अंदर sound waves यहाँ पे produce कर रहा है, तो यह अब बात यहाँ पर किया है, कि यह किस harmonics में produce हो रही है, यह हमें नही इसके अंदर की जो frequency होगी, प्याथ हार्मोनिक की, वो लिख सकता हम है, PV by 4L, capital L यहाँ पे आपका 100 cm है, लेकिन यहाँ पे small L length of the air column है, और this frequency must be equal to 500 hertz, यहाँ नहीं लिख दिया, अब हमारे को कहा जा रहा है कि इसमें की total number of resonance बताने है, total number of resonance मतलब किस-किस length पे basically इसकी वही frequency होगी, जो की basically tuning 4 की है, resonance का मतलब क्या होगी है, जो vibrating tuning 4 के उसकी frequency, जो air column के अंदर जो frequency बनेगी, वो दोनों आपस में equal होना चाहिए, और हर एक length पे equal नहीं होगी, particular सब length पे equal हो तो माल ले जाए किसी length L पे, air column के किसी length L पे, और आपका Pth harmonique है, तो उस समय जो frequency बनेगी, PB by 4L, that will equal to 500, अब इससे मैं L के condition निकाल लूँगा, small L के value निकाल लूँगा, अब small L, at the most कितना जा सकता है, 100 cm, उससे ज़्यादा तो जाए नहीं सकता है, क्योंकि इस पूरे pipe को जब पानी पूरा drain out हो जाएगा, तो at the most air column की जो length बनेगी, वो कितनी बनेगी, 100 cm, तो देखते हैं अब यहाँ पे, तो L की value निकाल लेता है, तो यहाँ से हमारे पास जो L की value आएगी, that will be equal to basically, यहाँ पे P, V के बनेगी 330, तो P लिख देता है जी, into 330 divided by 4 into basically 500, यह बन जी आएगा जी, तो इससे यहाँ पे, L की जो value आएगी, cm में लिख देते हैं, तो P into 33 divided by 200 into 100, this much of cm, right, that means the L will come out एतरा से यह भी और यह कट गया, तो 16.5 P, this much of cm, right, तो पहला P के बनेगी 1, शुरुआ तो P called 1 से होगा, जब P called 1 डालेंगे, तो length L जो आएगा, 16.5 cm, तो पहला air column जो होगा, 16.6, air column की length जो होगी, 16.5 cm बनेगी, उसके अपर first harmonic में यह vibrate करेगा, जिससे कि उस case की जो frequency होगी, वही होगी जो की इस tuning fork की है, तो पहला length तो यह होगा, जब P called 1 डाला तो, जब P called to 3 डालेंगे, 2 नहीं डालना है, 2 इसलिए न carbon pipe है, तो P called to 3 डालेंगे, तो it will come out, 16.5 x 3, which will come out, यहाँ पे कितना आजाएगा, 49.5 cm, आएगा नहीं आएगा, तो it will come out, 49.5 cm, that means, जब air column की length 16.5 का thrice हो जाएगा, which will come out, basically, आप देखेंगा, 49.5 cm है, तो उस case में, यहाँ पे हमारा basically, third harmonic में air column vibrate करेगा, और उसकी वही frequency होगी, जो कि tuning 4 की है, अगला क्या होगा, P equal to 5, तो P equal to 5 पे 16.5 x 5, which will come out, 82.5 cm, करके देखेंगा, 5 से multiply कर दीजे, तो यहाँ आजाएगा, 80 plus 2.5, it will come out, 82.5 cm, अगला इस length पे, जब यह length air column का होगा, तो उस समय यह 5th harmonic में होगा, इस वाले पे 1st harmonic में, इस व पे 5th harmonic में, और हर case की frequency होगी, जो 500 Hz, जो tuning 4 की frequency है, समयने में आरी बात है, अब अगले वाले में, जब P7 डालेंगे, तो no, P equal to 7 पे, यह greater than 100 cm आ जाएगा, इस काम अतलब, इस 3 length को छोड़के, और किसी भी length पे, यहाँ पे resonance नहीं होगा, तो how many resonance will be there, तो that means, it will be simply 3 resonance, 3 resonance जिससे कि, और इन सारे length of air column पे होगा, जब की frequency of the vibrating tuning fork 500 Hz होएगा, बहुत बहतरी इन प्राउलम है, काफी बढ़ियां प्राउलम है, इसका एक extended part यह भी हो सकता है, यह दो मैं बर्नोरी स्थियोरम से रिलेट करूँ, तो यह भी हो सकता है, कि time किस-किस time पे ऐसा होगा, तो time होता है कि कितने देर के बाद उतना water leak out कर जाएगा, जो हमने fluid dynamics में distance भी कर रखा है, तो उसको हम दो relate करके इसको और better and better problem करा जा सकता है, जो perfect problem advance के लिए हो सकता है, हाला कि यह mains or advance के point of view से बहुत बढ़िया problem है, तो इस तरीके से यहाँ पे तीन resonance आएंगे इसके, अब ब इसके two stressed wire in unison, unison मतलब दोनों की same frequency है, तो दो stressed wire लेया जाएए, इसके पर आपको पता ही है, कि transverse stationary wave develop होता है, तो दो अलगलग wire हमने ले लिया, और दोनों की frequency अभी same है, ff है, if t in one of the wire, t मतलब tension in one of the wire is increased, इसका मतलब होता है, यहाँ पे increase मैं ले दिया हूँ, आप मतलब increased by one percent, एक percent से increase कर दिया जाए, तो three bits are produced in three seconds, right, produce होगा, एक मिनट मेरे ख्याल से, problem is three bits, अच्छा, problem के अंदर two seconds है, यह two seconds है, समझे बात को, यह two seconds है, मैंने भी problem देखा, तो three bits are produced in two seconds है, right, तो ध्यान दीजिए, three bits are produced in two seconds, तो एक second में कितना हो जाएगा 1.5, इसका हूँ तब frequency अब नए frequency f dash हो जाएगी, और इसके तो अभी भी f रहेगी, और f dash minus f will be df, चुकि यहाँ पे काफी काफी कम amount से, यहाँ पे tension increase करा गया है, तो df will come out 1.5, समझे बात को, आप समझे बात को, f equal to f by 2l, root over t by mu होता है, जब यहाँ पे एक wire के अंदर transverse stationary wave produce करते हैं, तो frequency is proportional to root t, tension न, tension में काफी कम amount से increase करी गई है, dt by t into 100 यहाँ पे 1 के equal है, इसलिए frequency में भी जो increase होगा, वो बहुत ही कम होगा, और frequency किते amount से increase कर रही है, simple सी बात है, 1.5 hertz से, df जो हो रहा है, change in frequency जो हो रही है, वो 1.5 hertz हो हो रही है, ऐसा इसलिए है, कि 3 bits in 2 seconds, तो 1 second में basically 1.5 bits, 1.5 bits क frequency, right, तो यह point है यहाँ पे, अब हमारा purpose क्या है, basically निकालना, initial frequency हमें f की value चाहिए इनकी, तो देखे, f proportional to root t है, तो इससे directly आप लिख सकते है, df by f into 100 will be equal to 1 by 2 dt by t into 100, यह कई दपे मैंने इसके ओपर work out करा रखा, यह किस बेसिस पर work out होता है, तो y equal to c x raised to the power n, तो dy by y into 100 will be equal to n times dx by x into 100, यह तब apply करते हैं, जब changes काफी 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 कम हो, मैंने बहुत दफे इस problem के ओपर, ऐसे problem को distance कर रखा है, तो directly इस point को ध्यान में रखने से, काफी कम time यह problem solve हो सकता है, right, तो इस बात को ध्यान में रखे, यहाँ पर y जो f का का काम कर रहा है, c proportionality है, तो f equal to c root over t you get t raised to half, n के वाफ के एकवल हो आ गई, तो df by f into 100 will be equal to 1 by 2, dt by t into 100, dt by t into 100 कितने के एकवल है, 1% मताब 1 के एकवल है, और df by f into 100, हमारे को f निकालना है, तो यहाँ से आ जाएगा, बहुत ही simple है, कोई बड़ी बात तो है नहीं, अब यहाँ से, तो यहाँ से हम दो क्या कर देंगे, df की value 1.5 हर्ज है, हम मुझे f निकालना है, तो हम दो भी लिख देते हैं, 1.5 into 100 divided by f, right, it will be equal to 1 by 2, क्योंकि dt by t into 100 कितना है, basically 1 के एकवल है, तो it will be simple से जगात है, half आ गया, तो half आ गया, तो simplify कर लीज़े, यह लिगर 300 हर्ज, simple से बात है, frequency, original frequency 300 हर्ज के आस पास जाएगे, hence the original frequency, simple से बात है, 300 हर्ज आएगे, calculation कीजिए, get the result, df की जगा पे, 1.5 f, हुझे निकालना है, dt by t into 100 is 1, hence, जब complete करेंगे, तो f will come out 300 हर्ज, जो बहुत असान तरीके समयने आपको बताया है, यह problem को solve करने का तरीका, यदि आप, जो मैं approach आपको बता रहा हूँ, यदि इस approach को ध्यान में रखा जाए, और ऐसे करा जाए, तो यह problem करना बहुत बहुत असान हो जाएगा, अब बहुत लिए important बढ़ी problem में, जो मैंने आपके साथ discuss किया है, तो definitely सारी बाते आपको समझ में आ रही होगी, आ गई होगी, तो lecture को like कीजिए, लोगों को हमारी channel हमारी work के बारे में बताते रहे हैं, ताकि उनको भी हमारे काम से benefit हो सके, right, okay, thank you and thank you very much, मिलते अगले session में, जिसमें कुछ नए concept और नए problem के पर work out करेंगे, Einstein Classes जो हमारा पुरा एक platform है, जो कि आपको complete help करेगा JMEN की तैयारी के लिए, जिसमें की कई सारे lectures हैं, जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, देखें आपके, IIT JMEN Advanced physics का आप देख सकते हैं, JMEN Advanced crash course, जिसमें की अभी तक 8 chapter को हमने यहाँ पे upload कर दिया है, तिन-तिन घंटे की lectures हैं, इसको जरूर से आप थोरोली देखियें, और इसका काफी आपको काफी मदद मिलेगा, फिर इसका J-Advance most important problem from Ierodob SC Burma, इसमें काफी important problem हैं, in fact NCRT के भी important problems हैं, जिसमें की 73 total lectures हैं, इसका आप खेलप लीजिए, JMEN Advanced physics tricks का है यह lecture, इसमें काफी सारे 23 tricks बताए गए हैं, जो कि concept-based tricks हैं, और इसका यूज करके आप जल्दी से प्राउं को solve कर सकते हैं, फिर Erodobe solution है, जिसमें की 43 important prompts Erodobe के हैं, वो हमने यहां पर place करा हूँ है, different topics को लेके, फिर इसमें आपर सोमोर करिएगा, तो और भी आजाएगा, SC Burma के मिल जाएंगे, J- advanced physics का crash course है, हाला कि आपको इस crash course के ऊपर work out नहीं करना है, यहां पर आपको करना है, and then इसके बाद आप देख सकते हैं, कि यह देखे है, J-Main most important chapter topics in physics, इसका आप help ले सकते हैं, यह सारे आपकी video lectures हैं, जो आपको मदद करेंगे, rotation rolling motion के 12 lectures हैं, इसका नीचे आजाते हैं, इसक इसका आप देख सकते हैं, यह सारे आपका mass and chemistry related आपको मिलेगा, जिसका आप यूज कर सकते हैं, इस तरह से J-Main में के लिए आपका यह सारे lectures हैं, जो कि आप यूज कर सकते हैं, फिर इसके बाद हमारे पाद हमारा जो है, आइशाइन क्लासिस का site भी है, जब यहां से click करे आपको पास यह साइट ओपन हो जाएगा, देखिए, आपको आइशाइनक्लासिस.com का यह साइट है, जहां पर आप जा करके J-Main का से related study material देखिए, आपके J-Main और ITG यही दो है, J-Main का आपको मैं ओपन करके बताता हूं, इसमें देखिए अब, इसमें फिजिक्स, मैस, प्रिवियेस एकोसन पेपर, टेस्ट पेपर, यह सारे हैं, जैसे कानेमेटिक का खोलीज़ा, इसके बाद फिर आपका कौंसेट्स है, ब्रीफ कांसेट्स लिखे गए है, इसका प्रैक्टिस प्रवल्म है, उसी कौंसेट्स के ऊपर, इसके बाद फिर से एक्सलरेशन और इ इसका help लेकर आप तयारी कर सकते हैं इसके बाद हर एक जो भी चैप्टर उसके अंदर में हर चैप्टर को इस तरह से concept रखा है ब्रिफरी concept लिखी गई है फिर उसके नीचे ही प्रॉम्स दिये गए हैं ताकि आप उस concept को समझ सकें इसके बाद आगे देखें आप इसी तरीके से देखें पूरी चैप्टर को अब किया है इसके अंदर इंपोर्टिन प्रॉम्स का एक्सराइज है जो कि आपकी जेही में में आएडवांस में आता रहता है यह देखें आपको मैं दिखाता हूं यह पूरा जैसे इसमें आप के इनिश्यल स्टेट में करीव हैं आप 15 कोस्टन इसमें जो है 17 कोसन हैं फिर फाइन स्टेट साइज थोरा टफर लेवल के प्रॉम्स जो जेही में में आते हैं बड़ यह कंप्लीट जेही में को कभरा प अच्छे से करा देगा यह पूरा इस्ट इसमें इसमें सॉलिशन कहीं पे भी एवल नहीं है बड़ आपको पूरा यह एक स्टेट में जाएगा जैसे कि आप लेकर तैयारी कर सकते हैं इस दरीके से हर चैप्टर का है इंफेक्ट मैं आपको बिखा दो देखेंगा यहां प इसके बाद इसी तरीके से हमने आप लोगों के लिए आईटीजे के लिए ऐसा पुरा ही इसका पूरा है सारे चैप्टर्स का और साइट हमारी काफी प्लेइन साइट है और जाकर की स्टाइवेडियन का। बाताने का पर्पस यह था कि आपकी स्थायट को और हमारे जो एड्द चैनल को सब्सक्राइब कर लिए लोगों को मोटिवेट कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए ताकि जो भी नए वीडियो अप्लोड होएंगे तो उनके पास डिरेक्ट ली नोटिफिकेशन में आ जाएगा उसका वह ले सकते हैं मिलते हैं अगले को सब्सक्राइब करते रहेंगे जो कि आपका पूथ होजिन नाइंटीन में आपका जनुर्वरी के महने में होने जा रहे हैं ओके थाइंक्यू थाइंक्यू परिमाच